आज की इस विचार गोश्टी में उपस्थित सभी जैपुर के सम्माननी नागरिक बंदो मंच पर बैठे हुए आदरनिय श्री धूत जी रोटरी कलब के पूर्व प्रांत पाल महोद है मैं आपके सामने भारत देश की आज की एक बहुत गंभीर विशय पर वारता करने की तैयारी में हूँ और वो गंभीर विशय क्यों है क्योंकि हमारे देश में पिछले दस बारे वर्षों से या भी कहें तो पंदरे वर्षों से सरकार की ओर से बहुत बड़े पैमाने पर एक अभियान चलाया जा रहा है वो है उदारी करण वेश्री करण ग्लोबलाइजेशन लिब्रलाइजेशन पिछले दस बारे पंदरे वर्षों से जब से ये अभियान चल रहा है इस अभयान को अगर मैं समझ पा रहा हूँ तो ये ना तो globalization है ना तो liberalization है ये भारतिय समाज का Americanization करने की कोशश हो रहे है क्योंकि अगर globalization की हम बात करें और liberalization की बात करें तो वो बात कुछ दूसरे तरह की होती है जैसे हम कहते हैं कि दुनिया जो है ना सबके लिए खुली है अगर दुनिया सबके लिए खुली है और बार-बार एक महावरा इस्तेमाल होता है कि अब पूरा विश्व एक गाउं हो गया है कोई कहीं भी आ सकता है कोई कहीं भी जा सकता है तो इस द्रश्टी से मैंने उदारी करण, वैश्वी करण को समझने की कोशिश की है कि क्या सच में विश्व एक गाउं हो गया है तो मेरे मन में जो प्रश्ण आता है वो और जो हो रहा है वो दोनों को जब मैं देखने की कोशिश करता हूँ तो पता चलता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा है अगर हम globalization का सही अर्थ माने तो भारतीय माननिता में और भारत की संस्कृती में सब्विता में वसुदहव कुटुम्ब कम कहा गया है कि सारी वसुदहव पूरी प्रत्वी हमारा एक परिवार है कुटुम्ब है जिसमें हर कोई स्वतंत्र है अपनी इक्षा से दूसरों की सीमाओं का सम्मान करते हुए कुछ करने के है हमारी तो भारत की माननिता कुछ इस तरह की है येकिन क्या दुनिया में वैश्वी करन और उदारी करन के नाम पर जो हो रहा है वो वैसा ही है तो देखने में आता है कि हो ये रहा है कि अमरीका और यूरोप की तरफ से दुनिया के गरीब देशों को जवर जस्ती दवा कर एक तरफा उनको अमरीका और यूरोप की वस्तों का सेवाओं का बाजार बनाने की तैयारी और कोशिश हो रही है जब हम सही वैश्वी करण की बात करते हैं तो उसका मतलब यह है कि जिसके पास जो कुछ है कहते हैं न कि दुनिया में अभी भारत में हमारे वरतमान प्रधान मंत्री डॉक्टर मन्मोहन सिंग इस वैश्वी कर और अधारी करण के बहुत बड़े पैरोकार हैं और बहुत बड़े समर्धक हैं वो हमेशा एक तरक देते हैं कि दुनिया में सभी लोगों को सस्ती और अच्छी वस्तों का खरीदने का और उपभूख करने का अधिकार है तो ठीक है किसी देश के पास बहुत अधिक मात्रा में सस्ती और अच्छी वस्तुएं हैं तो वो दूसरे देश में जाकर उनको बेचे लेकिन इसके विपरीत अगर किसी देश के पास बहुत अच्छा और सस्ता श्रम है तो वो भी किसी दूसरे देश में जाकर बेचे एक तरफ वस्तुए हैं, एक तरफ श्रम हैं और एक तरफ पूझी है अगर किसी देश के पास बहुत सरपलस में पूझी है बहुत अधिक मात्रा में पैसा है जो पिछले 500-700 वर्षों में किसी एतियासिक प्रक्रिया के तहत इकठा हुआ है जैसे यूरोप और अमेरिका में तो वो तो स्वतंतर हैं अपना पैसा लेकर कहीं भी जाने के लिए कहीं भी लगाने के लिए, कहीं भी इन्वेस्ट करने के लिए और सारे के सारे नियम काईदे कानून उसी हिसाब से बन रहे हैं WTO की विश्व व्यापार संगठन की अंतराश्वी मुद्राकोश और विश्व बैंक की जो शर्ते हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि अमीर देश अपनी पूजी को लेकर किसी भी देश में जाएं कुछ भी उत्पादन करें विक्री करें और मुनाफा लेकर अपनी देश में आएं तो जब भी उनसे ये बात होती है कि भई आप अपनी पूजी लेकर दुनिया के अगर किसी भी देश में जा सकते हैं तो जिन देशों के पास पूजी नहीं है उनके पास दूसरी कोई चीज है तो वो उसे लेकर दूसरे किसी भी देश में जाने की उनको छूट होनी चाहिए जैसे भारत के बारे में मैं बात करूँ अफरीका के बारे में मैं बात करूँ एशिया के देशों के बारे में बात करूँ तो हमारे पास पूजी अधिकता में नहीं है क्योंकि एक एक एतिहासिक प्रक्रिया के तहट पिछले 500 साल में हमारी पूजी को लूटा गया है गुलाम बनाकर कभी अंग्रेजों के दौारा कभी फ्रांसीसियों के दौारा कभी डच लोगों के दौारा कभी स्पैनिश लोगों के दौारा समय समय पर हमारे देशों को हमारे जैसे देशों को गुलाम बनाकर हमारी पूजी को लूटा गया तो हमारे पास तो सरपलस में पूजी नहीं है लेकिन हमारे पास surplus में शरम है, labor है और skilled labor है तो उदारी करण में क्यों नहीं हमको इस बात की छूट होनी चाहिए कि हम हमारे अत्रिक्त शरम को, अत्रिक्त labor को लेकर दुनिया के किसी विदेश में जाएं और उनको वहां हम काम पे लगाएं और उनके शरम का जो मूले मिले, वो भारत में लेके आएं इसका अर्थ यह है कि हम हमारा दर्वाजा अगर विदेशी पूझी के लिए खोलते हैं तो अमरीका और यूरोप के देशों के दर्वाजे हमारे शरमिकों के लिए क्यों न खुलें बई जिसके पास जो surplus है वो अपना बेचे बाजार में तो यूरोप और अमेरिका के पास वस्तूओं की अधिक्ता है और पूझी की अधिक्ता है क्योंकि वो mass production वाले लोग हैं तो अपनी वस्तूओं और पूझी को लेकर अगर वो हमारे यहां आना चाहते हैं तो हमारे पास शरम की अधिक्ता है क्योंकि जनसंख्या बहुत है चीन के पास शरम की अधिक्ता है क्योंकि जनसंख्या बहुत है तो हमारे मजदूरों को उन देशों में जाने की खुली छूट होनी चाहिए अर्थाथ किसी भी देश में भारत के मजदूरों को जाने के लिये वीजा एप्लिकेशन क्यों होना चाहिए globalization में जब उनकी पूजी हमारे देश में आती है और बिना किसी रोक टोक के आती है तो हमारे श्रम को उनके देश में जाने के लिए रुकावट क्यों होनी चाहिए अमरीका और अमरीका समर्थक देशों में वीजा के लिए रुकावट क्यों होनी चाहिए भारत के नागरिकों को दूसरे देशों में जाने के लिए वीजा की आवश्यक्ता क्यों होनी चाहिए क्योंकि हमारे पास शरम है उनके पास पूजी है दुनिया में दो ही चीजे होती है जो उत्पादन में मदद करती है या तो पूजी मदद करती है या श्रम मदद करता है और पूजी अकेले तो कुछ नहीं करती बिना श्रम के बिना लेवर के पूजी तो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो तो अपने आप में मृत वस्तु है उसमें तो जान नहीं है जीवित नहीं है तो हमारे पास जो जीवित है वो हमारा श्रम है तो हम हमारे नागरिकों को श्रमिक बना कर करोड़ों की संख्या में अमरीका क्यों न भेज दें माल लिजे हमारे बीस करोड श्रमिक हैं अमरीका उनको ले ले हमारे पास 50 करोण श्रमिक है यूरोप के देश उनको ले ले तब हम उनके देश की पूझी ले ले तो बात बराबर बैठती है और तब हम उसको globalization कह सकते है कि भाई तुमारे पास कुछ अधिक है तो तुम दे रहे हो हमारे पास कुछ अधिक है तो हम दे रहे हैं तुमको ये लेंदेन अगर बराबर के स्थर पर होता है तब तो कुछ ठीक बैठता है और उसको हम globalization कह सकते हैं येकिन अभी क्या हो रहा है वास्तविक्ता ये है कि हमारे श्रमिक अमरीका ना जा सकें यूरोप के देशों में ना जा सकें उसके लिए इतने कठोर वीजा के नियम बनाए गए हैं कि आप आसानी से वीजा ले न सकें भारत में हर साल 50 लाख से ज़्यादा नागरिक अमरीका के वीजा के लिए application देते हैं और उन मैंसे 45 लाख को एक ही बार में reject कर दिया जाता है पांच लाख मैंसे selection किया जाता है और उसमेंे से मुश्किल से एकाद लाख को या उससे भी कम 780 हजार को वीजा दिया जाता है तो हमारे यहां से नागरिक उनके यहां नहीं जा सकते लेकिन उनके यहां से पैसा हमारे यहां आ सकता है अच्छा जब इन देशों के साथ इस तरह की बात होती है तो वो एक तर्क देते हैं वो यह कहते हैं कि अगर हम भारत और भारत जैसे विकाशशील देशों के श्रमिकों के लिए अपने दरवाजे खोल दें तो हमारे देश में तो ओवर पॉपुलेशन हो जाएगा लेकिन उनकी ये बात सच नहीं है ये बहुत बड़ा जूट है क्योंकि वो देश बहुत कम पॉपुलेशन वाले हैं पहले से ही तो इसलिए ओवर पॉपुलेशन होने का कोई कारण वहाँ दिखाई नहीं देता मैं आपको एक्तुलनात्मक तरीके से समझाता हूँ भारत में 110 करोड लोग रहते हैं लगभग इस समय और हमारा जो कुल छेत्रफल है उससे दो गुना जादा छेत्रफल अमरीका के पास है अमरीका का छेत्रफल पूरे देश का हमारे भारत से लगभग दो गुना जादा है और अमरीका में मात्र 30 करोड लोग रहते हैं इसका मतलब ये है कि अमरीका में अभी भी 30 करोड लोग और रह सकें इसकी गुंजाईश है तो क्यों नहीं अमरीका की सरकार अपने सारे दरवाजे खोल कर दुनिया के देशों से कहती है कि तुम हमारी पूजी लो और अपने श्रमिक हमें दो तो भारत से 30 करोड श्रमिक हम अमरीका भेज दें हम भी थोड़े बैलेंस हो जाएं वो भी थोड़े बैलेंस हो जाएं लेकिन अमरीका 30 करोड तो छोड़ दो 3,000 लेने को तयार नहीं अमरीका से भी ज़्यादा छेत्रफल कनाडा देश का है कनाडा का छेतरफल तो अमरीका से भी जादा है भारत से तो लगबत तीन गुने से जादा है कनाडा और आबादी उनकी बहुत कम है आप जानते हैं कि कनाडा की कुल आबादी तीन करोड से भी कम है तो तीन करोड की आबादी है और भारत से तीन गुना छेतरफल है हम भारत के 110 करोड लोग जितने छेतरफल में रहते हैं कनाडा में 330 करोड लोग रह सकते हैं तो क्यों नहीं कनाडा की सरकार अपने सारे दरवाजे खोल कर भारत और भारत जैसे श्रविकों को क्यों नहीं आमंत्रित करती कनड़ा के आगे चलें आस्ट्रेलिया की बात करें आस्ट्रेलिया का छेत्रफल भी भारत से धाई गुना जादा है और आस्ट्रेलिया की कुल आवादी मात्र दो करोड है और हमारी कूल आवादी 110 करूर है माने जितनी चेत्रफल में 110 करूर लोग रहते हैं उतने चेत्रफल में आस्ट्रेलिया में 2500 करूर लोग रह सकते हैं तो आस्ट्रेलिया की सरकार अपने दरवाजे क्यों नहीं खोलती भारत के सभी श्रमिकों के लिए कि आप आओ है ग्लोबलाइजेशन हो रहा है और एक उधारण देता हूं और उसका भी शेज़ेशन भारत से जाड़ा है और सवहा के रुखा के जो भी है वहां रहने वादे दर्फट एक करोड़ के आसपास है एक सवह करोड़ है तो क्यों नहीं न्यूजिलेंड की सरकार ये कहती है कि आप आओ आपके लिए सारे दर्फट खुले है हमारे पास पूंची जादा है आपके बाश्रम जादा है आप अपने शर्वेगों को न्यूजिलेंड भेज़ दो हम उनको खपा लेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे रिसोर्स इस भी है और बहुत जमीन भी है और यह ज 245 देश एक एक करोड के आसपास की जनसंख्या में रहते हैं और भारत और चीन जैसे जो देश दो देश जहां की कुल जनसंख्या लगभग 2500 करोड के आसपास है वो इन से कम छेतरफल में रहते हैं तो चीन और भारत के पास श्रम बहुत है एशिया के पास श्रम बहुत है त तो हम उनकी पूजी के लिए अपना धरवाजा खोलें, तब तो बात बनती है globalization, उदारी करन, वैश्वी करन, जिसको हम इमानदारी से कहें, लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी ऐसा नहीं हो रहा है, अभी जो हो रहा है पिछले 12-15 वर्षों से हो ये, कि भारत के श्रमिक और चीन के श्रमिक, बंगला देश के श्रमिक या पाकिस्तान के श्रमिक, यूरोप के देशों में घुस नहीं सकते, इतने कठोर वीजा के कानून पिछले 10-12 वर्षों में बनाए गए हैं, और ना सिर्फ कठोर कानून बनाए गए हैं, बलकि बेईमानी भी शुरू की गई है, बेईमानी क्या शुरू की गई है, मैंने आप से का कि 50 लाख हिंदुस्तानी हर साल अमरीका के लिए वीजा एप्लिकेशन देते हैं, उन वैसे 45 लाख को तो रिजेक्ट कर दिया जाता है, लेकि आप जानते हैं कि वीजा एप्लिकेशन करते समय फीस देनी पड़ती है, और आसतन फीस अगर आप 500 डॉलर मान लें, क्योंकि अलग अलग कैटेगरी के वीजा हैं और अलग अलग तरह की फीस हैं, तो हम सामन ने रूप से मानें कि 500 डॉलर की फीस एक एप्लिकेशन के साथ हमको देनी हैं, तो 50 लाख एप्लिकेशन में 500 डॉलर का मलिटिप्लिकेशन कर लें, तो आप कल पना करें कि हम हजारों लाखों करोडों डॉलर वीजा एप्लिकेशन फीस के साथ दे रहे हैं, तो जब वीजा हमारा रिजेक्ट किया जा रहा है, तो एमान दारी के साथ हमारी फीस वापस होनी चाहें, लेकिन अमेरिका की कोई भ पूरी बेईमानी के साथ इस देश को लूटने में लगी हुई, ये मानदारी तो ये है कि अगर आप हमारा वीजा नहीं दे सकते तो फीस वापस कर दो, और कह दो कि भई आप अमरीका जाने के लायक नहीं हैं, लेकिन हमारी फीस भी नहीं देते, पैसा भी रख लेते हैं, अपमान करके हमको एमबेसी से निकाल भी दिया जाता है, फिर भी हम वहाँ लाइन लगाके खड़े रहते हैं, मैंने बहुत दुखत दरश्य मेरी आँखों से बार बार देखा है, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, मदरास में भारत के लोग गुलामों की तरह से अमरीका जादा सम्मान जनक होता है, हर छोण अपमान करते हैं, आपको इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा और बहुती बत्तमी जी के साथ आप से सवाल किये जाएं, और सिर्फ इतना ही अपमान नहीं करते हैं, आप गलती से वीजा पा गए और अमरीका के हवाई अड़े पर पहुच गए तो आपके कपड़े उतार सकते हैं, और पूरे के पूरे उतार सकते हैं, और ये कोई साधरन आदमी के साथ होता हो, तो हम चलो मान लेते हैं, लेकिन ये हमारे रक्षा मंतरियों के साथ होता है, मुख्य मंतरियों के साथ होता है, अभी थोड़े दिन पहल देश के मुख्यमंत्री श्री बाबुलाल गौर अमरीका प्रवास पे गए और हवाई अड़े पर सारे कपड़े उतर वाली और श्री बाबुलाल गौर कहते हैं खुद कि मैं सिर्फ अंडर्वियर पहने हुए था वाकी सब उतारना पड़ा इसी तरह से हमारे देश के एक ब मुख्यमंत्री का किसी भी हवाई अड़े पर कपड़े का उतार दिया जाना ये इस बात को बताता है कि उनकी जो मानसिकता है हमारे प्रती गुलामी वाली वो अभी गई नहीं है वो हम वो अभी भी गुलाम मानते हैं तो फिर ग्लोबलाइजेशन कैसे हो सकता है जो भी वहां से तो सब कुछ यहां आए वहां की कंपनिया यहां आए वहां की सेवा करने वाली संस्था यहां आए वहां की विशेशल भी यहां आए डॉक्टर्स आए चार्टिड अकाउंटेंस आए इंजिनियर्स आए वहां के एड्वोकेट्स भारत में आए सब कुछ वहां की यहाँ आए, वहाँ की दाल आए, चावल आए, चना आए, मटर आए, वहाँ की सबजियां आए, सब कुछ, यहाँ से कुछ ना जाए वहाँ. वहाँ की संस्कृति आए, वहाँ की सब्विता आए, वहाँ की परंपर आए, सब कुछ आए, यहां से कुछ न जाए वहाँ तो ये तो कुछ globalization नहीं है और ये तो कुछ liberalization भी नहीं है और globalization और liberalization के सही शब्दों को अगर अर्थ करना सीखें उदारी करण और वैश्वी करण की सही परिभाशा करना सीखें तो हमारे यहां संस्कृती में बहुत विस्तार पूर्वक कहा गया मतलब पूरी दुनिया आपके लिए परिवार जैसी है माने दुनिया के साथ आप परिवार जैसा व्यवहार करें तो परिवार में जिस तरह का व्यवहार होता है वैसा आप दुनिया के साथ करें पहले भी थे, आज भी हैं, और आपकी गर्ज है जो आप अमरीका आने के लिए वीजा एप्लिकेशन लगाते हैं, अमरीका सरकार की कोई गर्ज नहीं है आपको बुलाने की. तो ये तो एक तरफा मामला है, ये तो दो तरफा है नहीं तो एक तरफा मामले में तो ना तो liberalization होता है, उदारी करण होता है, ना तो वेश्वी करण होता है उसमें जो होता है, वो करण वो होता है, जिस देश से सब कुछ आ रहा है और यहां से कुछ नहीं जा पारा है यहां से कुछ भी हम भेज़ें जैसे हम अंगूर भेज़ें, आम भेज़ें, टमाटर भेज़ें, गाजर भेज़ें, मूली भेज़ें तो वहां से reject हो जाता है और वो आरोप ये लगाते हैं कि आपने इसमें बहुत यूरिया, बहुत डियेपी, बहुत सुपरफोस्पेट मिला दिया बहुत सारा पेस्ट्रिसाइड मिला दिया अब ये जहर हो गया है तो भारत का तो हम ये नहीं ले सकते हैं लेकिन वहां का कोई भी जहर यहां बिख सकता है पेपसी कोला बिख सकता है, कोका कोला बिख सकता है, पीजा बिख सकता है, बर्गर बिख सकता है, होट डॉग, कोल डॉग बिख सकता है हमारे देश की कई वेग्यानिक संस्थाओं ने पेपसी कोग को जहर गोशित किया है फिर भी विख सकता है तो वहाँ का कुछ भी विखे यहाँ का अंगूर भी अमेरिका में ना विख सके आम भी ना विख सके गाजर टमाटर मूली भी ना विख सके तो ये सारा मामला जो है ना तो वैश्वी करण का है ना उदारी करण का है ये सारा अम्री की करण का है और इस अम्री की करण को हमारे देश के वरतमान प्रधान मंतुरी ने और हमारे देश के वरतमान वित्य मंतुरी ने दोनों ने अलग-अलग समय पर बिलकुल ठप्पा लगा के सिद्ध कर दिया कि हम जो कर रहे हैं वो वास्तम में भारत का गुलामी करण ही है मैं आपको इसका एक त्वे सुधारण देता हूँ हमारे वरतमान प्रधान मंत्री डॉक्टर मन्महान सिंग आठ जुलाई 2005 को लंडन गए लंडन में एक बड़ी विश्विद्याले है उसको ऑक्सफोर्ड कहते है हमारे प्रधवरतमान प्रधान मंत्री ऑक्सफोर्ड में पढ़े हैं ऐसा वो बड़े गर्व से कहते है ठीक है अब वो जो ऑक्सफोर्ड ने उनको एक डॉक्टरेट का डिगरी दिया एक तो वो पहले ले चुके हैं पिएजडी करते हुए अभी एक दूसरा डॉक्टरेट उनको दिया ऑक्सफोर्ड विश्विद्याले ने सम्मान के रूप में तो उस डिगरी को लेने के लिए वो गए और वहाँ जो कारिक्रम था उक्सफोर्ड उन्यूवर्सिटी में उसमें उनके साथ मंच पर ब्रिटेन की महरानी भी थी ब्रिटेन के प्रधान मंतरी भी थे टॉनी ब्लेयर और ब्रिटेन की सरकार के कुछ महत्वपून अधिकारी भी थे महरानी का जैसा आप जानते हैं ब्रिटेन में आज भी राजा के जैसा ही रुत्वा है उनका जो कुरसी होता है वो सबसे उंचा बनाया जाता है बाकी सबका कुरसी उससे नीचा रहता है तो मन्महान सिंग और टॉनी ब्लेयर का कुरसी नीचा था, रानी का कुरसी उचा था, तो थोड़े उचाई के पोडियम पर वो बैटी हुई थी, पेडेस्ट्रल पे. मन्महान सिंग सहाब ने 44 मिनट वहाँ भाशन दिया, और उसकी रिकॉर्डिंग बीवी सी ने किया, और बीवी सी ने ब्रिटेन में तो उसको डायरेक्ट टेली कास्ट किया, लेकिन थोड़े दिन के बाद हिंदुस्तान में भी हमें वो देखने को मिल गया, दो-तीन दिन के उन्होंने यहां भी दिखा दिया, वो भाशन मैंने देखा, तो मैं तो दंग रह गया, मन्महान सिंग ने अपने 44 मिनट के पूरे भाशन में जो कुछ कहा, वो किसी भी स्वाभिमानी भारती है के लिए शरम से डूब मरने जैसा है, उन्होंने कहा कि हम भारतवासियों से तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया अपने देश में से, ये उनका Oxford University में भारत के प्रधान मंत्री के रूप में वक्तव है, कि हमसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया, तो क्यों हो गई ये गलती, तो अंग्रेजी सिक्षा से तो हमें बहुत कुछ लाब हुआ है। अंग्रेजी विज्ञान और तक्नी की ने तो हमें बहुत उचा उठाया है। हम तो भारतवासी अंग्रेजों के आने के पहले अंदकार यूग में रहते थे। अंग्रेजों ने हमको प्रकाश में लाया तो इसलिए अंग्रेजों की सब्विता, उनकी संस्कृति, उनकी परंपरा, उनकी भाषा, उनका रहन सहन और उसके भी आगे जाकर उन्होंने कहा कि अंग्रेजों की नियाए व्यवस्था न होती तो हमको तो मालूम नहीं था न्याय कैसा होता? जो अंग्रेजों की अंग्रेजी नहीं होती तो हम तो दुनिया के ग्यान से बिलकुल वन्चित थे हमको तो ग्यान भी नहीं होता इतनी बात은 44 मिनट में वो बोल गए उनका जो पहला ही वाक्य है अगर हुम उसको ठीक से समझने की कोशिश करें कि हम से तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया इसका सीधा सा मतलब ये है कि अंग्रेजों को भगाने वाले जितने भी भारतिय थे वो सब मन्मोहन सिंग की नजर में गलत हैं अर्थात महात्मा गांदी गलत हैं वगत सिंग गलत हैं उधम सिंग गलत हैं चंदरशेकर आजाद गलत हैं तात्या टोपे गलत हैं जहासी किरानी गलत हैं कित्तूर चिनम्मा गलत हैं भारत में 6,40,000 क्रांतिकारी थे जिनोंने अंग्रेजों को भगाने के लिए अपना बलिदान किया उन सब का अपमान मन्मोहन सिंग ने एक वाक्य में कर दिया कि हमसे तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया नहीं भगाते तो शायद और अच्छा होता भारत जो आज का भारत है ये और अच्छा होता और अच्छा होता माने मन्मोहन सिंग की नजरों में भारत और 1947 से 2005 ता कंग्रेजों का ही गुलाम रहता हमारी नजरों में गुलाम रहता मन्मोहन सिंग की नजरों में विकास करता हुआ एक देश होता क्योंकि विकास करना तो हमने अंग्रेजों से सीखा ये मनमहन सिंग की पक्की माननिता है ये उसको वो एतिहासिक संदर्व में तो नहीं लेकिन अर्थ शास्तर के रूप में वो सिद्ध करते हैं अपने सभी व्यक्ति मिलेगा जिसको आप टौर्च लेकर ढूंडो जो इतना पक्का अंग्रेज होगा अंग्रेज भी सोचेंगे तो अपने पर शर्म करेंगे कि हमसे जादा पक्का अंग्रेज तो ये है कि जो भारत का प्रधानमंत्री रहते हुए ये सब करता है आजा चवालीस मिनिट का भाशन बोल देने के बाद जब उनको डिगरी दी गई तो उसके एक कदम आगे जाकर उन्होंने क्या किया मैंने आपको कहा ना कि विक्टोरिया जो उनकी रानी है वो बैठी हुई थी उसका मंच थोड़ा उचा था तो मनमोहन सिंग उसके पास गए लिट्रली घुटनों के बल उसके सामने बैठे और वो कावज हाथ में लिए हुए जैसे हम किसी बगवान के सामने घुटने में बैठ कर वो जो प्रणाम करते हैं ना अगले दिन लंदन के बहुत सारे अखवारों में बहुत कुछ छपा और एक अखवार ने तो सीमा दोड कर लिखा कि अभी हमें सोचना पड़ीगा कि भारत आजाद हो गया है हमारी गुलामी से एक अखवार ने लिखा कि अगर मनमोहन सिंग एक व्यक्ति के रूप में इंग्लेंड आएं लंदन आएं और उनको कोई डॉक्टरेट दी जाए और उसको वो स्वीकार करें और रानी के चरणों में बैठ कर प्रणाम करें तो वो सामान ने है सामन ने व्यक्ति के रूप में लेकिन भारत के प्रणामंत्री के रूप में अगर वो आए हैं और इस तरह का विवार करते हैं तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि भारत स्वतम्त्र हो गया है ये जो मानसिक्ता है ये मनमोहनसिंग तो मैंने एक निमित रूप में नाम लिया है आपको समझ में आ जाए जल्दी क्योंकि ये ततकाल की घटना है लेकिन ये घटना सिर्फ एक मनमोहनसिंग के साथ नहीं है ये भारत के उन सभी नेताओं के साथ है जो पश्चिम को विशेश रूप से यूरोप को अपना दिशाद दिर्दर्शक मानते हैं और मानते हैं कि जो कुछ अच्छा होगा वो पश्चिम से ही होगा यूरोप से ही होगा अमेरिका से ही होगा इस तरह की बात जो मन्महन सिंग ने अभी की है ये कोई असामाद में नहीं है भारत में क्योंकि पिछले आजादी के लगबग 60 वर्षों में कई प्रधान मंतुरियों के मुँ से हमने इस तरह की बातें सुनी हैं हमारे पहले प्रधान मंतुरी पंडित जवारलाल नहरू तो बार बार संसद में कह रहे हैं कि भारत को यूरोप जैसा बनाना है उसके लिए जो करना पड़े हम करेंगे बनाना है यूरोप के जैसा और इसको उन्होंने 1953 में सुईकार किया है उनकी एक चिट्थी है जो कनाड के प्रधान मंतुरी को उन्होंने लिखी है और उसमें उन्होंने इस पश्टता से कहा है कि मेरे और महात्मा गांदी के बहुत बड़े वैचारिक मतवेद हैं भारत के विकास को लेकर गांदी जी चाहते रहे हैं कि भारत स्वदेशी और स्वावलंबन की रास्ते पर बात कि माहत्मा गांदी का धिमाग खराब हो गया है यह शब्द है जो पंडित नहरू ने लिखे हैं गांदी जी के प्रतिन और पत्र की अंतिम बाकिक तो उनकी इतनी खराब है वो कहते हैं कि ये खूसट बुढधा जो शब्द इस्तेमाल किया है ये खूसट बुढधा जितनी जल्दी चला गया हमारे लिए उतना अच्छा बने नहरू जी को इस बात का कोई गम नहीं है कि गांदी जल्दी चले गए 1948 में ही मर गए वो पत्र की फोटो कॉपी मैंने बहुत समाल के रखी हुई है कनाडा के प्रधान मंत्री को भारत के प्रधान मंत्री द्वारा लिखा गया पत्र 1953 में 22 जुलाई की तारीख है कनाडा के प्रधान मंत्री ने गलती से कहें या जान बूच कर कहें उस पत्र को अपनी ओटो बाइग्राफी में अभी छाप दिया है और वो थोड़े दिन में भारत में किताब बनके आएगा तो उस पे बबाल होने वाला है और जवाब देना पड़ेगा तो नहरू जी खुद मानते हैं कि मेरे गांती जी से मतवेद है विकास के सवाल पर और बाद में नहरू जी का जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर दिये गई वाक्तवे हैं जैसे उन्होंने एक बार बहुत लंबा भाशन दिया है भारत की संसद में गाए के बद को रोकने के प्रशन पर गोवद रोकने के प्रशन पर तब लंबे भाशन में उन्होंने कहा है कि आजादी के पूर्व मैंने कहा था कि गाये हत्या बंद होनी चाहिए लेकिन जरूरी नहीं है कि आजादी के बाद वो होई जानी चाहिए और वो कहते हैं कि मैं संसद के सभी संसदों को विनम्रदा पूर्वक अपील करता हूँ कि ये गोवद को रोकने के लिए जो कानून बनने जा रहा है इसको वो पास ना होने दे अगर ये पास हुआ तो मुझे इस्तीफा देना पड़ेगा इसमें आप क्यों परिशान है तो नहिरू जी कहते हैं कि ये विश्व के लोग हसेंगे हमारे उपर दुनिया हसेगी कि हम गाय बचाने में लगे हुए दुनिया हसेगी माने यूरोप हसेगा हमारे उपर कि हम गाय बचाने में लगे हुए क्योंकि यूरोप में तो गाय को काट के ही खाया जाता है, दूद के लिए गाय को यूरोप में पाला नहीं जाता है, ये ठीक है कि वो दूद दे देती है तो वो बाई प्रोड़क्ट है, लेकिन मुख्य तो गाय का मास है, तो दुनिया के यूरोप और अमेरिका के लोग तो हसेंगे, और हमको तो यूरोप जैसा ही हो नहीं है, क्योंकि भारत में पिछले 60 साल से ये बोला जा रहा है, अगर नहरूजी ये बोल सकते हैं, तो मनमहन सिंग के बोलने में क्या तकलीफ है, और आप कहेंगे जी ये नहरूजी और मनमहन सिंग तक सीमित है, तो ये ऐसा नहीं है, भारत में पिछले 60 वर्षों में ज पुरदानमंत्री से भी जादा पिछले साथ वर्षों में भारत की योजना बनाने वाले जो बड़े अर्थ शास्तरी होए हैं या योजना आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष रहे हैं वो तो इससे भी जादा बड़ी मानसिकता वाले हैं वरतमान में योजना आयोग के अध्यक्ष तो हमेशा प्रदान मंत्री होते हैं लेकिन मुख्य काम उपाध्यक्ष करता है तो मॉन्टेक सिंग एहलू वालिया इस समय उपाध्यक्ष है वो कहते हैं कि महरूजी जितनी तीवरता से भारत को यूरोप बना सकते थे उससे जादा मैं चाहता हूँ कि और जादा तेजी से भारत यूरोप बने तो वरतमान में भारत के योजना आयोग के उपाध्यक्ष हो या प्रदान मंत्री हो या प्रदान मंत्री के मंदल में चिदंबरम जो वित्य मंत्री है ये तो 1996 में जब लंदन थे 24 अक्टूबर को तो इन्हों ने अंग्लेंड की बहुत सारी कंपणियों के अधिकारियों के सामने कहा था वो रिकॉर्ड पर है कि हमने 400 साल पहले अंग्रेजों को बुलाया और इस्ट इंडिया कंपणी के लिए दरवाजा खोला तो अब फिर से हम दरवाजा खोलना चाहते हैं आप आईए और भारत को लेके जाए हम प्लेट में रखके बहट करते हैं आपको तो इस तरह की जो मानसिक्ता है इसमें व्यक्ती महत्तुका नहीं है विचार महत्तुका है वो मनमहन सिंग ये कहते हैं, चिदंबरम ये कहते हैं, मौन्टेक सिंग अलुवालिया ये कहें या कभी पंडि जवारला नहरू ये कहें या कभी कोई XYZ और कहें व्यक्ती का महत्तु इसमें नहीं है विचार क्या है वो समझने की है और विचार बहुत ताकत के साथ भारत के सत्ता वर्ग में ये बैठा हुआ है कि यूरोप जैसा ही होना अंतिम लक्ष है हमारा अमरीका जैसा ही होना अंतिम लक्ष है हमारा मेरे मन में पिछले 10-12-15 वर्षों से ये विशह बहुत तेजी से घूमता रहा है कि अगर हमारी सत्य व्यवस्था और प्रतिष्ठान के मन में ये पक्का बैठ गया है कि भारत को यूरोप और अमरीका जैसा ही होना है तो समझ लें कि यूरोप और अमरीका क्या है क्योंकि आप जब किसी के जैसा होना चाहते हैं और बिना समझ के होएंगे तो शायद इसमें कश्ट जादा आएगा समझ के साथ होएंगे तो शायद बहतर हो जाएगा तो मैंने सोचना शुरू किया कि जिस योरोप और अमरीका जैसा होना नहरू जी चाहते रहे हैं आज के मर्मौन सिंग चाहते हैं मौन्टेक सिंग एलुवालिया चाहते हैं या ऐसे और भी बहुत सारे राजनेता होंगे जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर बोलते रहे हैं अनेक-अनेक दूसरी पार्टियों में हैं बीजेपी में ऐसे कई नेता हैं वो ये कहती है कि भारत को होना तो यूरोप और अमेरिका की ही तरह से है लेकिन माक्सवाद के रास्टे पर सामेवाद के रास्टे पर होना तो आपको वैसा ही है लेकिन माक्सिसम से होकर सामेवाद से होकर आप वहां तक जाईए और दूसरी जो लॉबी है तो ऐसी परिस्टती में मेरे मन में एक विचारा आया कि ये गांदी जी क्या कहते है यूरोप और अमेरिका के बारे में जिसको नहरूजी खूसद बुड़ा कहते है गांदी जी के मन में क्या है तो गांदी जी की लिखी हुई सबसे पहली एक किताब मैंने पढ़ी जो उन्होंने 1909 में लिखी थी हिंद स्वराज बहुत पतली सी पुस्तक है और मेरी विनम्र प्रार्थना है आप सब पढ़ें तो बहुत अच्छा है तो उनके बारे में बहुत सारी जो गलत फहिमिया समाज में हैं वो दूर हो जाएशा है उस पुस्तक में गांदी जी लिख रहे हैं कि ये यूरोप और अमेरिका की जो सब्विता है ये तो बिलकुल शैतानी सब्विता है शैतान शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया है और गांदी जी के सामने बहुत बार उस पुस्तक को रखकर पंडित नहरु ने और भारत के कई निताओं ने आपत्ती उठाई है कि आपने इतना कड़ा शब्द क्यों लिखा है कि ये शैतानी सब्विता है तो गांदी जी कहते हैं कि मैंने ये बहुत समझ भूज कर लिखा है भावनात्मक आवेश में आकर नहीं लिखा है मैंने इस यूरोप और अमेरिका की सब्विता को समझने में अपने जीवन के उस दिन से जिस दिन से मैं लंदन आया गांदी जी जब लंदन गए हैं पढ़ाई करने के लिए और वापस आये हैं तो वो कह रहे हैं कि इस पूरे समय को मैंने इस सब्विता को समझने में ही लगाया है और मेरी जो समझ बनी है इस सब्विता के बारे में वो ऐसी ही है कि ये शैतानी सब्विता है भारत में कभी किसी पुराने काल में कोई राक्षसी सब्धिता होती होगी ये उससे भी नीचे गिरी हुई है इतने कड़े शब्दों में वो कह रहे हैं इससे भी जादा कड़े शब्दों में गानदीजी ने एक और टिपणी की है जो दर्ज है जिसको उन्होंने आज तक वापस नहीं लिया अपने मरने के पहले तक, वो टिपणी ये है, वो ये कह रहे हैं कि ये जो पार्लमेंट प्री डेमोक्रेसी है, संसदिय लोकतंत्र जो हमने इंग्लेंड से उधार ले लिया है, या इंग्लेंड ने जबरजस्ती हमारे उपर थो दिया है, ये तो किसी वैश्यावरती से भी नीचे गिरा हुआ है, गांदी जी कहते हैं कि वैश्यावरती करना संसदिय लोकतंत्र में जाने से बहतर है, इतने कड़े शब्द हैं उनके, और भारत की संसद उस समय बन रही है, जब गांदी जी आये है, उनीसो चौदे में भारत आये हैं, तो संसद का ये निर्मान कारे चल रहा है, जो वरतमान में आपको दिखाई देता, और उनीसो पचीस में ये संसद बनकर पूरी हुई है, और इस में से बैठके होना शुरू हुई है, तो गांदी जी कहते हैं कि ये तो हमने एक बाज को खड़ा कर दिया है जिसमें फर्टिलिटी नहीं है, तो गांदी जी को कोई पूछ रहा है कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं तो उनने कहा कि इस संसद में से जिसको हमने खड़ा कर दिया है डाचा, भारत के लिए कुछ भी शुब निकलेगा नहीं, इसमें से जो निकलेगा वो अशुब ही होग और ये बात गांदी जी जो 1914 पंदर में कहे गए है, सं 2005 में सिद्ध हो गई है, अब इसमें सिद्ध होने के लिए और बहुत प्रतिक्षा करने की जरूरत नहीं है, कि इसमें से कुछ निकलेगा नहीं, प्रोस्टिट्यूशन बोल दिया, संसदिय लोग तंत्र को, और European American Civilization को बोल दिया कि ये शैतानी सभिता है, शैतान की सभिता, राक्षसों की सभिता भी इससे कुछ अच्छी हो सकती, ये उससे भी गिरी हुई है, गांदी जी की यही एक पुस्तक पढ़कर मेरे मन में तीवर जिग्यासा पैदा हुई कि गांदी जी ने जिस European सभिता के बारे में ये शब्द इस्तेमाल किया और जिसको उन्होंने समझ लिया 14-15 साल में, इसको हम भी समझें, तो पहले मैं ढूंडता रहा कि गांदी जी ने European सभिता के बारे में कहां कहां क्या क्या लिखा है, लेकिन गांदी जी ने अपने पत्र में लिखा है, मीरा वहन जो गांदी समय मिला, फुर्सत हुई, तो विस्तार के साथ मैं पश्चमी सभिता के बारे में लिखूंगा, तुमको कोई आपत्ती तो नहीं होगी, तो मीरा वहन कह रही है कि बापू उस सभिता से परेशान होकर तो मैं आपके पास आई हूँ, मुझे क्या आपत्ती होगी, मुझे त शायद समय नहीं मिला, फुर्सत नहीं मिली और वो लिख नहीं पाए, यूरोपी और परवपश्चमी सभिता के बारे में जादा वो कुछ कह नहीं पाए, सिर्फ संकेत भर कुछ उन्होंने कर दिये, बाद में मैंने ढूंडना शुरू किया कि गांदी जी के जो समकालीन ह दो किसी ने कुछ लिखा हो, यूरोपीय सभिता के बारे में, तो गांदी जी के जो समकालीन है और कुछ अच्छे लेखक इस देश में माने जाते हैं, उनमें से दो-तीन ने कोशिश किया, लेकिन वो भी भरपूर तरीके से नहीं लिखा, संकेत मात्र है, जैसे एक जैनें जैन बड़े हिंदी के लेखक हुए, गांदी जी से बहुत प्रभावित थे, पश्चिमी सभिता के बारे में उन्होंने कुछ लिखा है, अभी थोड़े तिन पहले हिंदी के एक बड़े लेखक का स्वरगवास हुआ, श्री निर्मल वर्मा, उन्होंने थोड़ी कोशिश की है और पश्चिमी सभिता को गांदी जी की दरश्टी से देखने की लिखने की, लेकिन श्री निर्मल वर्माने पश्चिमी सभिता के बारे में दो-तीन फुटकर लेख लिखके हैं, कोई बड़ा उस तक नहीं लिख पाई, ऐसे हमारे देश में कुछ और भी हिंदी के ल दाकार में थे, वो भी कुछ लिख कर गए हैं, लेकिन वैसा नहीं, जैसा गांदी जी चाहते हैं, मैंने बहुत ढूंडा भारत में, ज्यादा कुछ नहीं मिला, तो मैंने फिर सोचा कि अब कहां से लें, तो मेरे मन में आया कि जिनोंने ये पश्चिम की सभिता बनाई है, उनी से क्यों न ले, डायरेक्ट उनी से ले, भारत का कोई लेखक कुछ लिखता है उसके बारे में, उससे अच्छा ये है कि पश्चिम के लेखकों ने अपनी सभिता के बारे में जो लिखा है, उसी को एकठा करें, आप जानते हैं कि ये पूरी की पूरी पश्चिमी सभि या European सब्विता या अम्री की सब्विता जो भी नाम ले इसका सबसे बड़ा अथोरिटी अगर कोई माना जाता है पूरी दुनिया में वो है प्लैटो प्लैटो के बारे में दुनिया के सभी दार्शनिक एक वाक्य कहते हैं और वो बहुत महत्तुका है वो वाक्य है दा होल अफ दा यूरोपियन सब्विता प्लैटो के फुट नोट के जैसी है फुट नोट तो आप समझते हैं किताब के नीचे जो कुछ आपने लिख दिया है इसका माहिने ये है कि प्लैटो यूरोपियन सिविल्विता का सबसे बड़ा अथोरिटी है मैंने प्लैटो को पढ़ना शुरू किया और प्लैटो की जितनी भी पुस्तकें उपलब्द हैं बाजार में हिंदी में हो या अंग्रेजी में या किसी अन्य भाषा में मैंने कोशिश की है कि उसको मैं जानू तो ज़्यादा तर अंग्रेजी में उपलब्द है ये जो रिपब्लिक है वो मेरी सबसे अच्छी क्रती है। लेटो ने बहुत कुछ लिखा लेकिन रिपब्लिक के बारे में वो खुद कहता है कि ये मेरी सबसे अच्छी क्रती है। सुकरतीज, सुकरात जो बहुत कुछ लिख गए अपनी सिविलाइजेशन के बारे में उनका मैंने कुछ इकठा किया। देकारते, बहुत बड़े दार्शनिक हैं यूरोप के, उनका बहुत कुछ इकठा किया। लेविनिद्ज, बहुत बड़े फिलोसफर माने जाते हैं, उनका इकठा किया। रूसो, जो modern philosophers में जिसकी सबसे बड़ी उचाई है, पूरे यूरोप में रूसो, उनका लिखा हुआ सब इकठा किया। और यूरोप की अलग-अलग विश्विद्यालियों में, अलग-अलग समय पर, उनकी सब भिता के बारे में, जो researches हुए हैं, उनके papers भी कठे किये। सबसे ज़्यादा research हुई है, European civilization पर, तो French में हुई है, France की जो university है, लियों में जो सबसे बड़ी विश्विद्यालियों पैरिस University जोसको कहते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा काम हुआ है, European civilization पर, वहां से कुछ paper से कठे किये। उसके बाद थोड़ा बहुत London में हुआ है, Oxford में काम हुआ है, वहां से इकठे किये। और America में, जो सबसे बड़ी university माली जाती है, Harvard, वहां से कुछ papers इकठे किये। और इतने सारे paper सिकठा करके पिछले कई वर्षों से लगातार में पढ़ता रहा, समझता रहा, notes लेता रहा और कुछ लिखता रहा। उन सब को समझ कर और देखकर जो पता चला, तो बात बिलकुल सही है जो गांदी जी बोल गए। कि ये शैतानी सब्विता है। गांदी जी जो बोल गए हैं, शायद वो कुछ कम बोल गए हैं, इतना सब पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि ये उससे भी जादा आगे गिरी हुई सब्विता है। इस सब्विता के कुछ बिंदू मैं आपके सामने अभी लाना चाहता हूँ, जिस यूरोपियन और अमेरिकन सिविलाइजेशन की तरफ हम अंधे होकर दोड़ रहे हैं, हमसे मतलब हमारी राजवेवस्था, हमारी जो पॉलिटिकल एकॉनमी है, वो अंधा होकर जो दोड़ मेरे अपने 15 साल का जो अभ्यास करम है, इस विशय का वो ये बताता है कि किसी भी सब्विता को अगर देखना हो, ठीक से समझना हो, तो उसकी प्राइवेट लाइफ आपको पता होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो सिविलाइजेशन होती है, वो प्राइवेट लाइफ सारजनिक जीवन में आप कई बार पाखंड कर रहे होते हैं, ढोंग कर रहे होते हैं, आप जो नहीं होते हैं, उसको दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो सारजनिक जीवन तो बहुत विवादास्पद हो जाता है, निजी जीवन में विवाद नहीं होता, क्योंकि वहा European परिवार की या European समाज की और European समाज में मैं जभी भी कहूंगा तो अम्री का शामिल है तो European समाज की निजी जिन्दगी को जानने की पिछले कुछ साल में कोशिश करता रहा में तंग निकलकर आये हैं वो बहुत ऐसे हैं जो जगजोर देते Central कई बार स्वीकार नहीं होते हैं कई बार डाइजेस्ट नहीं होते हैं मुझको ये सारे तक्थे डाइजेस्ट होने में बहुत साल लग गए और मैं मेरे गुरू जिनका नाम है शिरी धरमपाल जिनोंने मुझे इस काम में बहुत बड़ी मदद की उनके साथ इस विशें पर घंटों घंटों बहस करता रहा हूं पिछले 1997 से आज तक तो वो ये कहते हैं कि तुमको क्या तकलीफ होती है ये सब्सक्राइब करने में जैसा वो है मैंने का मुझे जो बताया गया है यूरोप के बारे में और अमेरिका के बारे में वो इन तत्यों से बिलकुल उल्टा है तो उनका कि सोच लो जो तुमें बताया गया है वो गलत है और जो अभी तुम देख रहे हो वो ही सच है तो मैं उनसे हमेशा ये पूछता रहा कि जिन लोगों ने मुझे ये बताया कि यूरोप ऐसा है, अमरीका ऐसा है उन लोगों ने शायद इनको जान बूच कर छुपा के रखा हमसे तो उनका इसलिए कि उनको तुम्हे गुलाम बना के रखना था तो अंग्रेजों ने अपने बारे में योग बताया वो थोड़ा अच्छा ही होगा खराब क्यों बताएंगे? खराब तो तुमको खोजना पड़ेगा अगर उनका पूरा सत्य देखना है तो तो वो जो कुछ दिखाई देता है वो गांदी जी के कहिसे बिलकुल मेल खाता है अभी मैं यूरोपियन सबविता के बारे में आगे बढ़ू उससे पहले एक सत्य उनका आपके सामने उदगाटित करूँ वो आप सब जानते हैं लेकिन ध्यान में लाने के लिए यूरोप जो है वो एक खास तरे के वातावरण में रहने वाला इलाका है खास तरे का वातावरण माने जहां ठंड बहुत होती है तापमान बहुत बार माइनस 20 डिगरी सेंटीग्रेट से भी नीचे चला जाता है कई बार माइनस 40 degree centigrade हो जाता है दुनिया में माना जाता है कि 60 degree तापमान जो है ना सबसे नियुनतम है लेकिन वो माइनस 20 उससे भी नीचे है माइनस 40 और ज्यादा नीचे है तो कई बार माइनस 20 माइनस 40 degree centigrade टेंपरेचर हो जाए और वो 2-2-3-3 महिने तक लगाता रहे तो आप कल्पना करिए कि कैसा इलाका होगा भयंकर ठंड वाला बरफ वाला इलाका है यूरोप में 23 देश तो ऐसे हैं जहां साल में 9 महिने सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आता 23 देशों में तो सूरी का प्रकाश 9 महिने तक जमीन पर नहीं आता परिणाम क्या होगा जिन देशों में 9 महिने तक सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आएगा वहां की जमीन में घास का तिनका कैसे उगेगा क्योंकि पूरा का पूरा जो साइंस है Botanical और Plant Varieties का जो Science है वो तो ये कहता है कि बिना सूरी के प्रकाश के जमीन से अंकुरन नहीं होता बीज आप कितना भी डालो लेकिन उसमें अंकुरन होने के लिए जो गर्मी चाहिए वो गर्मी सूरी ही देता है तो बीज तो आपने डाल दिया लेकिन अंकुरन की ताकत तो सूरी के प्रकाश में है 9 महिने तक सूरी का प्रकाश जिस छेतर में नहीं आएगा वहाँ 9 महिने तक तो जमीन में से कुछ नहीं होगेगा कि उसको काट कर हटाना उनके जिन्दगी का सबसे बड़ा काम है आज आप कनाडा चले जाईए इस समय आस्ट्रेलिया चले जाईए, न्यूजिलेंड चले जाईए, फ्रांस में चले जाईए तो वहां की सरकारों की बहुत सारी संस्थाएं और प्रसाशन बरफ हटाने के काम में ही रात दिल लगा रहता है ताकि सड़क को चलने लायक बनाया जा सके और यूरोप में ज़्यादातर घर जो होते हैं वहां दरवाजे दो तरह के हैं एक तो आपका फ्रंट डोर है और एक छट के उपर से है कई बार बरफ इतनी होती है कि सामने का दरवाजा बंद होता है सड़क वाला तो चट के उपर के दरवाजे से जाना पड़ता है ऐसा इलाका है तो उससे मैं एकी बात आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ बहुत थंडी वाला इलाका है बहुत सर्दी वाला इलाका है थंड सबसे ज़ादा होती है गरमी क्या होती है ये यूरोप के लोगों को अंदादा नहीं है कभी तापमान गरमियों में 30 डिगरी के ऊपर चला जाए तो हाइ तोबा हो जाती है तो ऐसा एक छेत्र है विशेश शेत्र है, यह अच्छा है, खराब है मैं नहीं कह रहा हूं, मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूं कि वो एक विशेश शेत्र है जो बहुत ठंडी में रहता है, तो एक कल्पना मेरे मन में आती है जो सच दिखाई देती है, लगातार लोग अगर ऐसे इलाके में रहते हैं, तो शायद वो भी बर्फ जैसे ही ठंडे होते हो सालों साल, सालों साल, सालों साल अगर आपको रहना पड़े पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी कोई दसबिस साल का कहानी नहीं है दो हजार, ढई हजार, तीन हजार साल का कहानी हर पीड़ी को ऐसे ही वातावरण में अगर रहना पड़े तो शायल लोग भी वैसे होते हों बरफ जैसे ठंडा होने का मतलब है मान सिकता के इस तरपर माने भावनात मक कम होना, रागात मक कम होना, सहर दियात मक कम होना क्योंकि ये तो सब गरम देशों की निशानिया है और बहुत बार मैं मेरे मन में एक प्रशन उठाता रहता हूँ कि ये यूरोप का पूरा इलाका है एक भी किसी सब्भिता को जनम नहीं दे पाया अपने के बाद और एक भी धर्म को नहीं दे पाया अपने के बाद उनका अपना धर्म जिसको आज वो मानते है वो भी एशिया से गया है जिसको Christianity कहा जाता है वो यूरोप में नहीं है आप जानते हैं इसराइल है इसराइल एशिया में है और इसराइल उतना ही गरम इस्थान है जितने हम लोग है हमारे यहां जिस तरह का वातावरण है लगबग उसी तरह का वहाँ है अरब देशों में जिस तरह का वातावरण है लगबग इसराईल में वैसा ही है तो सामनी रूप से एशिया को गरम माना जाता है तो यह गरम इस्थान मेंसे ही ईसाईयत निकली है इसी गरम इस्थान में से इसलाम निकला है और इसी गरम इस्थान में से हिंदुईजम निकला है या बारतियता निकली है क्या कारण है ठंडे इलाकों से कोई धर्म नहीं निकलता शायद उनके ठंडे पन के कारण क्योंकि ठंडे इलाकों के लोगों की जो प्राथमिकताएं हैं वो गरम इलाकी के लोगों से बिलकुल अलग होंगी आप ज़रा सोचें अगर मान लीजे लगातार पीडी दर पीडी आपको बहुत बरफ के छेतर में रहना है तो आपकी प्राथमिक्ताएं तो बिलकुल अलग होने वाली है, उन लोगों से जो पीड़ी दर पीड़ी पीड़ी गरम इलाकों में रहते हैं, तुलनात्मक रूप से प्राथमिक्ताएं तो अलग होने वाली, तो प्राथमिक्ताओं के अलग होने से शायद और दूसरी तो दो गरों की वास्तु और रचना भी एक जैसी नहीं होती. किसी घर की रसोई में कुछ खास तरह की चीज है, आस प्रत्मिकताओं का किस्सा है, यूरोप के लोगों की प्रत्मिकताओं शायद सबसे ज़्यादा यह होती होंगी, इस बुरफ से बचना, इस ठंड से बचना, किसी तरह अपने को जिंदा बना कर रखना, ये उनकी सबसे बड़ी प्राथमिक्ता होती होगी, इसलिए उनको हर समय, हर छण, हर स्थान पर एयर कंडीशनिंग की जरूरत पड़ती है. हमको नहीं है, क्योंकि हमारी प्राथमिक्ता में ठंड से लगातार बचना शामिल नहीं है, तो शायद नहीं है, आप जानते हैं, यूरोप के सभी मॉल्स, शॉपिंग कॉंपलेक्स, अमेरिका के सभी मॉल्स, शॉपिंग कॉंपलेक्स, उनकी पब्लिक बिल्डिंग्स, प्र कितने उंचे लोग हैं, कितने हम से आगे लोग हैं, जो सब कुछ इन्होंने centrally cooled और centrally heated बना रखा है, तो ये हमारी मूर्खता है, उनकी नहीं है, क्योंकि वो उनकी प्राथमिक्ता का हिस्सा है, उनको जिंदा रखना है अपने आपको, तो गाड़ियों को भी ऐसा ही बनाना पड़ेगा, centrally cooled और centrally heated. कई बार हम यूरोप के अखवारों में पढ़ते हैं, अमरीका के अखवारों में पढ़ते हैं, और इस तरह की बहुत खबरें आती हैं, कि इतनी बरफ गिरती है, गाड़ी चल नहीं सकती है, तो गाड़ी को अंदर से स्टार्ट करके, हीट करके बैठना पड़ता है, घंटों घंटों तक इंतजार करने के लिए, कि मौसम साफ हो, तो हम एक किलो मीटर आगे बढ़ें. अब हम इसको एक विशेष्टा के रूप में, जब प्रचारित करना शुरू करें, अरे उसाफ, यूरोप की तो सभी गारें सेंट्रुली हिट्टिड होती है, तो वो हमारी मुर्खता है, उनकी वो विवश्टा है, उनके लिए वो आवश्चकता है, उनके लिए वो प्राथमिकता है, उनकी वो priority है अब अगर वही priority को हम नकल करना शुरू करें जिस इलाके में साल में 9 महिने क्या 12 महिने भयंकर सूरी के दर्शन होते हो गर्मी पढ़ती हो, धूप मिलती हो अगर हम भी वैसी नकल करने की कोशिश करेंगे तो वो हमारे उपर हसेंगे ही इस से ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे कि क्या मुर्ख लोग है ये अपने हिंदुस्तान में भी वैसे ही कर लेना चाहते हैं जैसे हम हैं हम तो मजबूरी में हैं क्योंकि हमारी व्यवस्ता ऐसी है ये तो शौक के साथ उस रास्ते पे जा रहे मैं कहना ये चाहता हूँ कि शायद हिंदुस्तान की सभी गाड़ियों को सेंट्रली हीटेड और सेंट्रली कूल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मौसम ही हमारे हाँ इस तरह का है लेकिन अगर हम इसी तरह की गाड़ियां बनाते जाएं बनाते जाएं बनाते जाएं और अपने को अभ्यस्त करने की कोशिश करें तो ये तो कुछ ऐसी ही कहानी है बिना जाने समझे दूसरों की नकल करना और उसको हम अपनी हीनता के साथ जोड़ें और उनकी उचाई के साथ जोड़ना शुरू करें देखो यूरोप अमरीका वाले बहुत उंचे हैं जो Central Air Conditioned System सब जगे बनाते हैं और Centrally Car बनाते हैं और हम नहीं कर पाते हैं तो हम पीछे हैं वो हमसे आगे हैं इस तरह का जब तुलना करना शुरू करते हैं तो ये सिवाए हास्यास्पद होने के और कुछ नहीं एक बार उनका छेत्र क्या है ये हमारे समझ में आए तो हर चीज उनको समझ में अब देखिए जब आप बहुत ठंड वाले इलाके में रहेंगे तो आपको अपने को गरम रखने के लिए ये कुछ न कुछ एक्स्ट्रा क्यूरी कुलर करना पड़ेगा एक्स्ट्रा एक्टिविटीज करनी पड़ेंगी ताकि आप गरम बने रहें ने तो ठंडे पड़ गए तो तो आप गरम बने रहें इसके लिए कुछ ऐसा करते रहें तो आप जिरा ध्यान दें, यूरोप के देशों में लोगों के अपने वैयक्तिक जीवन के जो कुछ है हिस्से, वो किस तरह के हैं, उधारन के लिए उनका डांस, उनका डांस ले ले, उनके डांस में हम हमेशा देखते हैं, यूरोप और अमेरिका में, कि सबसे ज्यादा ते चेकोसलोवाकिया, बल्गारिया, रूमानिया, हंगरी आधी-आधी, वहाँ का कोई भी डांस देखे हैं, जो यूरोप का हिसा, तो सबसे फास्ट, सबसे तेज पद संचालन उनी के नत्य में है, क्यों? यूरोप का डांस आपने देखा है, बहुत सारे ट्रूप्स आते है यूरोपियन ट्रूप्स जिनके डांस मैंने दिल्ली में देखे है, मुंबई में देखे है, वो इतना तेज क्यों करते हैं? शायद वो उनकी जरूरत होगी, क्योंकि इतना तेज करने से शायद शरीर में उर्जा जादा पैदा होती होगी, तो शायद उस ठंड से लड़न सेंटीग्रेट है, तो 50 डिगरी सेंटीग्रेट वाले छेतर में रहने वाले लोग अगर डांस बनाएंगे, तो वैसा तो नहीं हो सकता जैसा उनका है, क्योंकि हमारे पास तो पहले से ही गर्मी बहुत है, तो हमारे डांस जितने होंगे, उसके जो पद संचालन होंगे, व भाई उनका डांस तो बहुत अच्छा है, पॉप है, रॉप है और उनका जो म्यूजिक है वो इतना फास्ट है, क्योंकि म्यूजिक फास्ट होना ही पड़ेगा जब डांस फास्ट है, आप ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि डांस उनका फास्ट है और म्यूजिक स्लो हो जाए, ये तो होने वाला नहीं है, होएगा तो बैठेगा नहीं कहीं, सामंजे से नहीं बैठेगा, तो उनको अपना सामंजे से बिठाना है, डांस फास्ट करना है, तो म्यूजिक फास्ट रखना पड़ेगा, तो music भी वैसा ही है तो हम बार बार ये कहते हैं यार ये तो European music बहुत fast है समझ में नहीं आता तो सुनते क्यों है, जरूरत क्या है उसकी उस थंडे छेतर के लोगों की जो निजी जिन्दगी है वो कैसी है प्राइवेट लाइफ कैसी है अभी मैं आपसे जो बात करूँगा वो पिछले लगबग 2000 साल की बात करूँगा एक साथ बात करूँगा क्योंकि सन के हिसाब से करूँगा बहुत लंबा हो जाएगा आज से लगाकर पिछले 2000 साल तक माने आज सन 2005 है तो लगबग पहली शतापदी तक कैसा है यूरोप का निजी जीवन आज भी चल रहा है लगबग उतना ही जो मैं कहूंगा आपसे और ये जो कहूंगा वो प्लेटो के हिसाभ से सौकृटीज के हिसाभ से दिकारते के हिसाभ से उनके जो प्राइवेट लाइफ के रिसरचर्स हैं उनके हिसाब से कहूँगा, मेरे हिसाब से नहीं कहूँगा. यह जो प्राइवेट लाइफ ए निजी जीवन है, इसमें मैं शुरू करता हूँ परिवार से, कि वहाँ परिवार कैसा है, और फिर हमारे यहां कैसा है, उसमें मैं आऊँगा, तुलना के लिए. परिवार कैसा है, तो उसमें आपको सुनकर आश्र होगा, कि पिछले 2000 साल से यूरोप में परिवार नहीं है. परिवार के नाम पर किसी तरह का एक कॉंगलोमेरेशन है. हम जो परिभाशा करते हैं न परिवार की, वैसा वहाँ कुछ भी नहीं है. सत्तर प्रतिशत से जादा लोग आज भी यूरोप में बिना परिवार के रहते हैं. बिना परिवार के रहते हैं माने, या तो पत्नी, या तो पती, या तो इस्त्री, या तो पुरुष, अलग-अलग, तो परिवार तो बनता नहीं है. एकल पिता, एकल माता, single parents एक शब्द चलता है यूरोप में, single mother और single father, ये बहुत बड़े पैमाने पर है, 70% लोग इसी में है, लगभग, अमेरिका में भी लगभग वैसा ही है, अब ये जो कुछ है 70% बिना परिवार के, तो वहां तो कुछ ऐसा है नहीं, परिवार का जो institution ह जिसकी minimum qualification हम कुछ मानते हैं, के एक पती होनी चाहिए, एक पत्नी होना चाहिए, बच्चे होने चाहिए, मता-पिता होने चाहिए, बाले पती-पत्नी के मता-पिता होने चाहिए, आदे-आदे, जैसी हमारी कलपना है, वैसा वहां कुछ नहीं है, वहां तो single parents है, आएदर इस्तुरी और पुरुष अब जो हैं ऐसे इलाके में बच्चों की क्या इस्थती है बच्चे कैसे हैं तो बहुत आश्यरी की बात है ये जानना और समझना कि पूरी की पूरी यूरोपियन सुसाइटी या यूरोपियन सब्विता पैट्रियार्केल है पित्र सब्तात्मक है माता का कोई केंद्र पूरे यूरोप और अमरीकी सब्विता में नहीं है प्लीज आप अगर चाहें तो इस हॉल से बाहर जाएं प्लीज मैं आप दोनों से कह रहा हूं आप से मैं दोनों से कह रहा हूं आप चाहें तो इस हॉल के बाहर चले जाएं क्योंकि मुझे बोलने म में तकलिफ हो रहे हैं कम से कम आप यहां अमरीकी सब्विता का यह लक्षन पेशना करें कि आप इंडिवीज्वल हैं और हम सब एक समाज के हां तो वो आप मेरे व्याख्यान के बाद कहिए ना तो आप जाने दीजे ना उनको आप जो है इतना कर रहे हैं कोई तो इतना दिस्टिवंस नहीं कर रहा यहां पर लेकिन आप जो है इतना ज्यादा क्यों कर रहा हैं मिशह मजबूर कर रहा है अप दोनों अपनी गफ्षच कर रहें तो बाहर जाके करें यह तो आप बाического DESip तो अगर आपको नॉंस लगता तो यहां से जाई है आप यहां क्यों बिठे है तो शांति से सुनिये उत्तर देना तो शांति से दीजिये यह कोई तरीका नहीं है कि कोई बात कर रहा है और आप बीच बीच में अपनी बात करें तो वह बाहर जाके कर सकते हैं इस हौल में दो दर्वाजे हैं है इस वह आप आपकी ओपिनियन हो सकती है सब की नहीं है वह आपको रूशी नहीं पर जाइए ना मैं उनकी जो प्राइवेट लाइफ में परिवार की बात कर रहा था परिवार जैसा कुछ बन नहीं पाया है आज तक सिंगल्टन सब कुछ है एक माता है एक पिता है और उसके साथ बच्चे चाहें तो हैं नहीं तो और फेलेज में हैं ज्यादा तर इस तरह की स्तिती है तो परिवार की जैसी हमारी कलपना है वैसा कुछ नहीं है हम जब अपनी शब्दों को इस्तेमाल करते हैं तो कलपना भी उसके साथ हमारी ही जुड़ती है जैसे हम कहते हैं यूरोपियन परिवार तो परिवार की हमारी परिभाशा वहां बैठती नहीं है उनकी जो परिभ ठाइग आगे बढ़ता चला जाता है हमारे यहां परिवार, लेकिन उनकी यह इस तरह का है नहीं, तो हम जब European परिवार या American परिवार कहना शुरू करते हैं, तो गफलत वहीं पर हो जाती है, हम अमारे शब्दों को उनकी सब्भिता में जब फिट करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें confusion बहुत हो जाता है, तो अपने शब्दों को अपनी सब्भिता तक सीमित रख कर, उनके शब्दों को इस्तेमाल करें तो अच्छा है, तो उनका शब्द है family, family माने परिवार नहीं होता, जो मैं ध्यान में लाना चाहता हूँ वो ये, जब हम भाशांतर करते हैं, तो बहुत बड़ा नुकसान करते हैं अपने साथ, जैसे भारत में हमने भाशांतर कर दिया, religion माने धर्म कर दिया, अब religion बिल्कुल अलग है, प्लेटो की जो definition है religion की, वो हमारे धर्म पर fit ही नहीं बैठती कहीं, हम जब धर्म की बात करते हैं, तो ये है कि जो धारण कर सकें, धारण करने योग है, वो सब कुछ धर्म है, उनके यहाँ ये कहीं है ही नहीं, पूरी philosophy में नहीं है, धारण करने योग कि वहाँ कुछ है ही नहीं, जिसे वो कहें, वो religion को क्या मानते हैं, तो ये religion से बहुत दूर तक का इसका वास्ता नहीं है, इसको तो हम कर्म कांड के रूप में कहते हैं, धर्म तो बिलकुल अलग है, कर्म कांड तो बिलकुल अलग है, हम एक संपरदाय वाले हैं, तो हम एक तरह के कर्म कांड करेंगे, एक दूसरे संपुर्दायवाले दूसरे तरह का कर्म कांड करेंगे दक्षिन में आप चले जाएए कई लोग ऐसे हैं जो इस तरह सितिलक लगाते हैं लेकिन वो religion का हिस्सा नहीं है हमारे यहां वो हमारे यहां कर्म कांड का हिस्सा है तो उनके यहां का religion हमारे यहां का धर्म नहीं है उनके यहां की family हमारे यहां का परिवार नहीं है हमने क्या किया है भाशा की सहूलियत के लिए भाशांतर के रूप में शब्दों को इस्तेमाल करना शुरू किया है और उसे बहुत कुछ गलतियां हम करते हैं और वो हमारी उन गलतियों पे हसते हैं हम जब फैमिली प्लैनिंग की बात करते हैं न तो हमारे यहां तो फैमिली है नहीं उसको प्लैन क्या करें उनके यहां फैमिली है तो उसको प्लैन करना है हमारे यहां तो परिवार है उनके यहां तो परिवार नहीं है फैमिली है तो फैमिली प्लैनिंग पूरा एक पॉलिसी के रूप में जब इस देश में चले तो हास्यास्पत ही दिखाई देता है परिवार के बारे में बात करें तो कुछ समझ में आती है तो कई बार क्या होता है कि शब्द उनके हम ले लें और अपने हिसाब से भाशान तरकर के इस्तेमाल करें तो उनके आप फैमिली है परिवार नहीं है हमारे आप परिवार है उनके आप नहीं है और मैं जो कहना चाहता हूँ, इसमें कोई उचा नीचा की बात नहीं है, वो अलग है, हम अलग है, जैसे कई बार ये कहते हैं नो, यूरोप की सब्विता में, भारत की सब्विता में बहुत कुछ कॉमन है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो कॉमन है, अगर कुछ है, तो वो जबर तो जस्ती से किया हुआ है, जैसे वहाँ का पीशा आ गया, बर्गर आ गया और हमने खाना शुरू कर दिया तो common हो गया, या वहाँ से Pepsi Coke आ गया, हमने पीना शुरू कर दिया तो common हो गया, वो सब्विता का अंग नहीं है, वो नकल किया हुआ एक हिस्सा है, चाउमीन वहाँ स से आगया हमने खाना शुरू कर दिया सिवई के इस्थान पर तो वो अंग नहीं बनता सब्विता का तो common है ऐसा कुछ होता नहीं है किसी भी civilization में कोई भी सब्विता में दुनिया में आप जाईए कुछ भी common नहीं होता है नहीं तो सब्विता ही नहीं बनती है सब्विताएं बनती ही इसलिए है कि वहाँ कुछ अलग है यहाँ कुछ अलग है और संस्कृति उसका एक छोटा सा हिस्सा होती है सब्विता कुछ बड़ी चीज है संस्कृति उसमें छोटा सा कुछ हिस्सा जैसा है सब्विता और संस्कृति का अगर अंतर समझना चाहें तो भारत के हिसाब से यूरोप में तो ये अंतर भी नहीं है यहां के हिसाब से मैं एक उधारन आपको देता हूँ आपको अगर मैं ये कहूँ कि कोई माँ है या बहन है वो बंगाली तरह से साड़ी पहने हुए है तो तुरंट आपके दिमाग में कोई पिक्चर भूंता है बंगाली तरीका क्या है साड़ी पहनने का कुछ है फिर इसी तरह से मैं कहता हूँ कोई एक माँ है बहन है वो आसामी तरीके से कोई साड़ी पहनी हुई है तो तुरंत आपके दिमाग में एक पिक्चर बनता है कि आसामी तरीका कोई है साड़ी पहनने का फिर मैं कहता हूँ कोई गुजराती तरीके से माँ और बहन साड़ी पहन कर खड़ी हुई है तो तुरंत आपके दिमाग में कोई है किमे जाती है एक तरीका है गुजराती साड़ी पहनने का फिर वह पंजाबी है तो ऐसे अगर आट दस राज्यों के मैं नाम लूँ और आपसे कहूं कि देखो ये गुजराती साड़ी है ये मरापी साड़ी है ये बंगाली है ये आसामी है ये मनिपुरी है ये आदे-आदे इस तरह की साडिया हैं तो ये जो अलग-अलग तरीके हैं साडियों को पहनने के ये है संस्कृति और ये जो साडी है वो है सब्विता तो सब्विता और संस्कृति का जो अंतर है वो कुछ इस तरह का है civilization है साड़ी और तरीके जो उसको पहनने के हैं वो हैं हमारी संस्कृति तो भारती अता में सब्विता और संस्कृति में जो परिवार की बात है वो में कुछ अलग तरीके की हमारी उनकी अलग तरीके की तो अब उनकी जो family है वो कैसी है family ये है कि Patriarchal मैंने आपसे कहा पिता है वो सरवच है और पिता की हैसियत जज के जैसी है माने एक बार उसने कोई फैसला सुना दिया वो सुप्रीम है वो रीकंसीडर नहीं होता लगबग 2000 साल पूरे यूरोप में सन 1950 से लेकर पहली शतावदी तक यूरोप के सभी परिवारों में पिता सरवच है 1950 तक और यही कारण है कि सन 1950 तक यूरोप के सभी देशों में सिर्फ पिताओं को वोट डालने का अधिकार होता था आप सोच सकते हैं ये बार अमेरिका में 1950 तक बिटेन में सन 1950 तक यूरोप के देशों में लगबग 1950 तक सिर्फ पुरुष ही वोट डाल सकता था इस तरी को वोट डालने का अधिकार नहीं क्योंकि फैमिली में इस तरी का कोई महत्त नहीं बित्र सत्तात्मक सत्ता पेट्रियार की अल जिसको हम कहते हैं उनके शब्दों वो है और इससे भी आगे चलें तो यूरोप के दस्तावेज बताते हैं कि सन 1950 तक यूरोप और अमेरिका की किसी बैंक में महिला को खाता खोलने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट ओपन करने का राइप नहीं अप टू 1950 तो महिलाओं को वोट डालने के अधिकार मिलने चाहिए और महिलाओं को बैंक में खाता खोलने का अधिकार मिलना चाहिए इस पर एक जबरजस्त आंदोलन शुरू हुआ फ्रांस से और उस आंदोलन की नेत्री थी Simon the Climate और उसका सबसे बड़ा नारा था कि जो पुरुष को अधिकार है वोट देने का, बेंक एकाउंट खोलने का, संपत्ती का मालिक होने का, वो अधिकार महिलाओं को मिलना चाहिए और ये आंदोलन बहुत लंबे समय तक चला जियोपाल सात्र जो बहुत बड़ा फिलोसोफर माना जाता है, फ्रांस का और अभी यूरोप का, सिमौन दा बोवार जो उसकी सहयोगी थी, इन लोगों ने मिलकर ये बहुत बड़ा केमपेन स्टार्ट किया, जिसको फैमिनिजम माना जाता है या फैमिनिजम मूमेंट कहा ज अधिकार नहीं है, बेंक एकाउंट खुलने का अधिकार नहीं है, संपत्ती का अधिकार नहीं है, जो अधिकार हैं वो सब पुरुष को हैं, पिता को हैं, मां को तो कोई अधिकार नहीं है, और इसमें इंट्रिस्टिंग बात जो समझने की है, जो आसानी से डाइजेस्ट न तो उसको पैदा होना है या नहीं वो पिता तय करेगा, मा तय नहीं कर सकती। जन्म देना है नहीं देना है उसके पती पर निर्बर है, पत्नी कुछ उसमें हाँ नहीं कह सकती। यह अधिकार नहीं है। और रूसो जो मौडरन फिलोसोफर माना गया है उसके पांच बच्चे हुए, पांचों के बारे में वो अपनी आटोबाइगरफी में लिखता है कि मेरा फैसला था, पत्नी का नहीं। और फिर उसको कहा गया कि यह गलत है या सही है तो उसने का 2000 साल की परंपरा है उन्मेने उसको निभाया। तो यह वहां की व्यवस्था है, तो पिता है, पु यूरोप के सभी गाउं में, अब शहरों में थोड़ा ये बंद हुआ है पिछले 50 साल से, यूरोप के गाउं में आज भी बहुत सारी जन जातिया हैं जिनको यूरोप में आदिवासी कहा जाता है, वहां अभी भी यही है, पिछले 50 परशों में वहां नहीं कुछ बदला ह इससे भी आगे एक बात जो मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ, कि बच्चा पैदा हुआ पिता की मरजी से, माने सिर्फ गर्वधारण किया, मरजी पिता की है, अब उस पिता की है, और सामन निरूप से यूरोप में 2000 साल की एक परंपरा है, कि बच्चे जितने हाई को लावारिस छोड़ा जाए, अबेंडेंड चाइल्ड, जैसे रूसों के पांच बच्चे हैं, चार को उसने छोड़ दिया, घर से निकाल दिया, जनम लेते ही निकाल दिया, तो वहां की परंपरा कैसी है, बच्चे ने जनम लिया, पिता ने उसको किसी कपड़े में लपेटा और बाहर रख दिया, दरवाजे पे रख दिया, या डस्ट बिन के पास रख दिया, या यूरोप के बहुत सारे देशों में चर्च के सेंटर होते हैं, वहां पहुचा दिया, कि इनको आप पालो, ये हम नहीं रखेंगे, सामने रूप से तीन चौथाई बच्च इसलिए व्यक्तिकत जीवन में खलल नहीं होना चाहिए, और प्लैटो की परिभाशा में व्यक्तिकत जीवन सिर्फ इंद्रिय सुख के अलावा कुछ नहीं है, इंद्रिय सुख शरीर सुख यही सबसे ऊचा है, बाकी सब इसके नीचे है, और इंद्रिय सुख और शरीर देख लिने में, बच्चे सबसे वड़ी वादा हैं, इसलिये घर मेरे नहीं, आप छोड़ो दोंको, पैदा हुए तो छोड़ो, प्लैटो ने अपने बच्चे छोड़े, प्लैटो की चार पत्निया है, उसमें से एक शाधी वाली है, तीन बिना शाधी की है, तो जितने बच यारी राजजी की है परीवार की नहीं तो राज जिनको सम्हा ले तो राज जी क्या विवस्था कर रहा है इन लावारिस छोड़े हुए बच्चों की विवस्था के लिए राज जी ने चर्च को खड़ा किया पैसा दे कर कि आप इनकी व्यवस्ता समालो तो जितने भी चर्च पूरे यूरोप और अमेरिका में आपको मिलेंगे सभी चर्चों के और्फेनेज सेंटर आपको जरूर मिलेंगे बिना और्फेनेज के कोई चर्च यूरोप में नहीं होता सभी चर्च में लावारिस बच्चों के केंदर आपको मिलेंगे और जो लावारिस बच्चों के केंदर चर्च के साथ जुड़े हुए हैं जहांपर बच्चों की ट्रेनिंग होती है ट्रेनिंग का माने जो कुछ भी उनको जिंदगी चलाने के लिए सिखाया जाता है वो ट्रेनिंग देले वाले इंसिट्यूशन्स को कॉन्वेंट कहा जाता है कॉन्वेंट अर्था लावारिस बच्चों के लिए बनाया गया इंसिट्यूट जिन बच्चों को उनके माता-पिता ने छोड़ दिया है जो पल रहे हैं चर्च की तीमारदारी में और चर्च को पैसा सरकार दे रही है और ये पैसा यूरोप की सभी सरकारें अपने बजट में से निकालती है सबसिडी के नाम पर, सोशल सिक्योरिटी के नाम पर एक बहुत बड़ा expenditure है, konvent का अब मेरे समझ में ये बात बिल्कुल इसमस्टाने लगी है पहले मैं बच्पन में नहीं जान पाता था कि ये भारत में जो konvent school है इन school हों हम जब पढ़ने जाते हैं या पढ़ाते हैं अपने बच्चों को तो बच्चों को स्कूल में मदर फादर कहना क्यों सिखाते है टीचर कहना क्यों नहीं सिखाते जैसे भारत में बहुत सारे कॉन्वेंट है ना उसका प्रिंसिपल फादर है या तो कोई मदर है या तो कोई सिस्टर है या तो कोई ब्रदर है teacher कोई नहीं है वहाँ पे क्यों? क्योंकि यूरोप में तो convent school हैं ही लावर इस बच्चों के लिए जिनके mother-father का पता नहीं है तो किसी तरह mother-father की थोड़ी अनभूती हो सके इसके लिए वो अपने आ mother-father, brother, sister सिखा थे हमने जैसे का तैसा convent का ढाचा वहां से आयात कर लिया या जबरजस्ती हमारे ऊपर ठोक के बिठा दिया अंग्रेजों ने जो भी कहना हो वो अभी भारत में वैसे ही चलता है जैसे यूरोप में चलता है भारत के, जैपूर के, किसी भी convent school में आप चले जाएए बच्चे को फादर ही कहल वाएंगे वहां के principal को, कि यह फादर है जो लम्बा चोगा पहन के है और वो sister है या तो वो mother है, या तो वो brother है, कोई teacher नहीं है क्योंकि वहां नहीं है तो यहां भी नहीं अब इससे भी जयादा interesting एक बात में आपसे और कहता हूं तब आपको और समझ में आएगा कि हमारी मूर्खताएं क्या हैं, हमारी अपनी, ये जो मदर फादर नहीं है, जिन बच्चों के जो कॉन्वेंट में वहाँ पढ़ते हैं, उन बच्चों को जो ट्रेनिंग देने वाले इंसिट्यूट्स हैं, उन ट्रेनि कॉमिनेशन हैं या एक नाम करण हैं अकेले कुछ ऐसे बच्चों का जिनको बास्टर्ड कहा जाता है, लिट्रली कहा जाता है, यूरोप में बहुत सारे बच्चे हैं जिनको बास्टर्ड कहा जाता है, बास्टर्ड कौन हैं, बास्टर्ड वो हैं जिनके माता-पिता नहीं बास्टर्ड बाने जिनके परिवार हमारे जैसे हैं अगर हम कलपना करें उनके यहां पैदा हुए बच्चों को बास्टर्ड नहीं कहा जाएगा कभी बास्टर्ड वही है जिनके माबाप का पता नहीं है और जो बास्टर्ड है वो नागरिक नहीं है और हो नहीं सकते citizenship उनको नहीं मिलेगी citizenship किसको मिलेगी जो उनके माता पिता है और उनकी अपनी family है वो बच्चे ही citizen होंगे जिनके माता पिता का पता नहीं है orphanage में बले हैं convent में पढ़े हैं उनको नागरिकता नहीं है और आपको सुनकर आशर होगा 1935 तक England में और Europe में convent पढ़े हुए किसी भी बच्चे को नागरिकता नहीं मिली कई लोगों को तो संगर्ष करना पड़ा मैं आपको एक नाम बदाता हूँ Rome में एक राजा हुआ Claudius, बड़ा राजा है बहुत बार उसकी चर्चा है European history में Claudius bastard है और उसको राजा होने के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट यही है उसको bastard होना तो वो क्या करता है उसको राजा होना है वो जानता है कि मेरे अंदर कुछ काबिलियत है मैं मार पीट कर सकता हूँ गुंडा गर्दी कर सकता हूँ किसी को जीत सकता हूँ किसी को हरा सकता हूँ तो इस तरह की काबिलियत उसको लगती है अपने में तो राजा होने की मन में कलپना है तो अब उसको रास्ता कैसे क्लियर करें तो Claudius ने क्या किया है अपने आपको किसी फैमिली में दट्तक करवाया दत्तक लेने की परंपरा वहाँ पुरानी है तो दत्तक करवाया उस परिवार का नाम उसको मिला तब उसको सिटीजनशिप मिली रोम की और तब वो राजा बना And the same case is Nero Nero के बारे में हम सब कहते हैं न वो ने हमारे हम महावरा इस्तेमाल होता है कि रोम जल रहा था और Nero बासुरी बजा रहा था तो वो Nero भी इसी रास्ते से गया राजा होने तक मने राजा होने के लिए रागरिक होना है नागरिक होने के लिए माता-पिता होना है अगर आपके माता-पिता नहीं है तो राजा होने की स्तिती नहीं है तो आपको कहीं दग्तक होना पड़ेगा किसी बड़े परिवार का दग्तक होना पड़ेगा फिर आप उस रास्ते पर जा सकेंगे ये उनकी परिवार की विवस्था है अभी भारत में देखें भारत में आजादी के पहले से और पिछले दो पाँच हजार साल तक जितनी कलपना हमारी दूर तक जाती हो रामचंदर जी के जमाने तक जाती हो, क्रश्नी के जमाने तक जाती हो उसके पहले तक कहीं कलपना जाती हो तो परिवार में बच्चे का होना मा के उपर निरुभर है भारत में बिल्कुल उल्टा है माँ चाहेगी तो बच्चा होगा नहीं तो नहीं होगा ये हमारे यहां की प्यवस्ता है और भारत में आज भी जिनको हम आदिवासी और बनवासी कहते हैं आप वहाँ चले जाएए पूरी सुसाइटी मेट्रियार की अल है नौर्थीस्ट में आप जाएगे आसाम के उपर कहीं भी नागलेंड, मिजोरम, मनीपोर, त्रिपुरा, सिक्किम वहाँ आपको सब कुछ दिखाई देगा मा के इर्दगिर्द घूमता हुआ और उनसे जब हम बात करते हैं, तो वो कहते हैं, हाँ ये तो हजारों साल की परंपरा है हमारी और नौर्थीस्ट में आपको सुनकर आश्यर होगा शादी होकर बेटी घर से नहीं जाती है, लड़का घर में आता है ये भारत की उन सभी समाजों में हैं, जिनको दुरभागे से हम शिडूल ट्राइब्स कहते हैं शादी होकर बेटी नहीं विदा होती है, लड़के को घर में लाये जाता है दमात बना कर और संपत्ती की मालिक लड़की होती है, लड़का नहीं होता है योरोप में इस तरीको संपत्ती का कोई अधिकार 1950 तक नहीं है, उसके बाद आया है जिसको मॉडर्न योरोप कहा जाता है, उसमें आया है, यहां तो पहले से है और यहां अगर आप इसको समझना चाहें कि भारत की सारी व्यवस्थाएं मा के इर्दगिर्द घूमती है घर के सारे बड़े फैसले माताई करती है इस देश में बले वो लंबा घूमगट निकाल के बैठी हो, इससे कोई फरक नहीं पढ़ता है मैंने राजिस्थान में क्या, मधिप्रदेश में क्या, भारत के उत्तर में क्या, कहीं भी देखा है छोटे-छोटे गाउं में देखा है, लंबा घूमट निकाले हुए महिलाएं घर के फैसले ले थे एक बार ऐसे बहुत महतुपूर केस में मुझे अनवब हुआ मेरा एक दोस्त है, वो अपनी बहन की शादी करने के लिए एक गाउं में गया, पश्चमी उत्तर प्रदेश में तो जिस गर का लड़का था, वहाँ पर हम बैठे, तो उनकी मा, लड़के की मा, लंबा घूमगट निकालके बैठी थी तो लड़के के पिता भी वही बैठे थे, लड़का भी बैठा था, तो हम सब बात कर रहे थे, कि देखो लड़की ऐसी है, ऐसी है, आपको मनजूर है, तो पिता ने तुरंथ हाँ बोला, लड़के ने हाँ बोला, वो जो मा लंबा घूमगट निकालके बैठी थी, उसने क बस इतने में पिता उठ गया, लड़का उठ गया, अंदर गए और बाहर आके का कि शादी नहीं हो सकती, क्यों, हमने का भी क्या कमी है, तो हमारी माता जी ने पहले एक लड़की पसंद कर रखी है, बस फैसला तो उनी का है, तो हम ये जो कई वार गालिया नेते ना, हमारी महिलाए तो असिक्षित है, अनपड है, घूंगट निकाल के बैटी, फैसला वही करती है, महत तो जो है ना, वो फैसले का है, पिता फैसले नहीं करता, पिता की भूमिका तो व्यवसाय तक इस देश में सीमित है, घर की भूमिका पूरी तरह मा के हाथ में है, तो यहां का परिवार है, वो मात्र सब्तात्मक है, और जब मात्र सब्तात्मक है, तो उसमें संबंद तो बहुत दूर तक होते हैं, क्योंकि मा तो संबंद के शुरुआत है, संबंद ही पहला बनता है, वो मा का है, तो मा से निकलते हुए फिर संबंद चलते हैं, और संबंद चलते हैं तो परिवार और कुल और वंश बड़े होते हैं तो हमारे या जो परिवार की कलपना है उसके केंद्र में मा है वो राम का देख लो क्रशन का देख लो या और वसुदेव का देख लो या भारत में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का देखना हो तो देख लो हर्षवर्धन का देखना हो तो देख लो या चानके का देखना हो तो देख लो किसी का भी देख लो सभी के केंद्र में मा है और ये जितने महान लोग जिनको हम बार बार नमन करते हैं, याद करते हैं उन से पूछो कि भई आप अपने जीवन में सबसे जादा आभारी किस के प्रती है तो गयते हैं हमारी मा के प्रती आभारी वो है तो हमको ये संसकार है, नहीं होती तो शायद ये नहीं होता तो संसकार देने का काम मा भारत की सारी कविताओं के केंदर में मा हैं जो बच्चों को सिखाई जाती है बच्चमन से लेके और दूर तक मारे इस्तरी हमारे केंदर में है महिला हमारे केंदर में है मा हमारे केंदर में है तो मा के केंदर होने से परिवार की व्यवस्था कुछ इस तरह की है मात्र सत्तात्मक है और भारत में ये कभी नहीं रहा अमरीका और यूरोप के जैसा जैसे वहाँ वोट देने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट कोलने का अधिकार नहीं आप जानते हैं कि इस भारत में माताओं ने रिगवेद की रिचाएं लिखी है, यजुरवेद की रिचाएं लिखी है, सामवेद की रिचाएं लिखी है, उपनिशदों में बहुत सारा कॉंट्रिब्यूशन माताओं का है मेरे एक परिचित है आरे समाजी है बहुत बड़े वेद के प्रकान पंडित है मैंने उनसे एक दिन पूछा कि वेद में कुल कितनी रिचाय हैं और उसमें से कितनी महिलाओं की हैं तो उनका 37 से 40 प्रतिशत महिलाओं की लिखी हुई है और उनके अलग-अलग नाम है जो हम जानते हैं अलग-अलग समय पर तो वेद रचती हैं महिलाओं उपनिशद रचती हैं महिलाओं तो केंद्र में तो रही होगी और भारत के सामन निगाओं में ये दिखाई देता है अभी भी माताएं आर्थिक फैसले सबसे ज़्यादा करती हैं अभी भी माताएं सबसे ज़्यादा उत्पादन के काम में लगी हुई हैं इस देश में GDP का जो European American पैमाना हम छोड़ें और भारती ये पैमाना कोई बनाएं तो highest GDP contribution माताओं के द्वारा ही है इस देश में अभी तो हम European पैमाने से नापते हैं तो होता क्या है कि भारत में माताओं का उत्पादन छोड़कर जो कुछ भी इस देश में है वो सब GDP में आता है लेकिन माताओं का उत्पादन हमने कभी GDP में लाया नहीं क्योंकि नकल हमने उनकी क्यर रखी है वहाँ पे माता में पापड बनाती हैं चिप्स बनाती हैं बड़ी बनाती हैं अचार बनाती हैं सबजियां बनाती हैं रोटियां बनाती हैं वगेरा वगेरा बहुत कुछ बनाती हैं वो GDP में इंक्लूड नहीं है क्योंकि नकल हमने वहां से की हुई है पित्र सत्तात्मत समाज से बाकी हमारे देश में उत्पादन के सबसे बड़े तंत्र पर आज भी माताएं हैं व्यवस्थाओं को समालने में आज भी माताएं हैं और हमारे भारत में तो कहा ही नहीं जाता है बिलकुल इसपस्ट दिखाई देता है जिस घर में मा नहीं है वहां की रौनक नहीं है पवित्रता नहीं है मैं दक्षिन में बहुत सारे मंदिरों में गया हूँ लेकिन गर्व ग्रह में मैं प्रवेश नहीं कर सका कारण क्या पुजारी ने कहा कि आपकी उनने कहा अकेले होने से पवित्रता नहीं आती पवित्रता किसी इस तरी के साथ होने से ही आती है वो चाहे मा के रूप में हो या आपकी पत्नी के रूप में हो और अगर कुछ नहीं है तो बहन को ले आए किसी को हम आपको मंदिर में जाने देए उस दिन मेरे समझ में आया अब इस बात को हम पूरे हिंदुस्तान में एक नमक मिर्च लगाकर एक दूसरे तरह से भी पेश कर सकते हैं कि देखो कितना चुआ चूत है इस देश में गुसने ही नहीं देते मंदिर में लेकिन उसके पीछे कारण कुछ और है वो पवित्रता का कारण है जो मा के साथ जोड़ा हुआ है और ये भारत में बहुत सारे शास्तों में बारबार पढ़ने में आता है कि जिस पुरुषकी इस्तुरी चली गई उसका तो सब कुछ चला गया मा चली गई तो और कुछ बचाई नहीं है पत्नी गई तो बहुत कुछ चलागा विदुर होना बहुत अपमान जनक इस्तिती है समाज में हमारे देश में हमारी माननिता में, हमारी सब्विता तो क्यों है क्योंकि मात्र सप्तातमक है सब कुछ बच्चे पैदा होंगे नहीं होंगे मा का है बच्चे बड़े होंगे तो क्या संस्कार में लेंगे मा का फैसला है पिता का उसमें कोई बड़ा योगदा नहीं पिता तो थोड़ा supporting hand के रूप में है जो कुछ गड़ रही है तो वो तो मा गड़ रही है तो भारत की सब्विता मात्रसप्तात्मक इसलिए हमने शायद हमारे देश को भारत माता बोला हमने कभी क्यों नहीं कहा भारत पिता भारत माता ही क्यों कहते क्योंकि माते सत्तात्मक है सब कुछ या तो भारत माता ही कहेंगे भारत शब्द तो पुरलिंग है लेकिन माता तो हमने लगाया है उसके साथ भी गंगा के साथ भी माता लगा दिया गाय के साथ भी माता लगा दिया यमुना के साथ भी माता लगा दिया गंगा मैया है यमुना मैया है गया मैया है ये मैया है बले वो पुर्लिंग ही क्यों न हो क्योंकि मात्र सब्तात्मक है सब कुछ तो हम मात्र सब्तात्मक समाज में रहने वाले लोग पित्र सब्तात्मक समाज के लोगों की नकल करें तो ultimately क्या निकलेगा आपको अपने इस्थान बदने पड़ेंगे और उस मेंसे तो बहुत कुछ घाल मेल होगा तो अभी मैं आपको इस उधारण को और थोड़ा इसपश्ट करता हूँ कि हम भारत में विदेशी टीवी चैनलों को आज देखते हैं तो जितने भी विदेशी टीवी चैनल है जैसे स्टार प्लस आया है CNN है, ATN है, Prime Star है, Prime Sports है वगरा वगरा इन सभी टीवी चैनलों पर कुछ सीरियल आते हैं और उन सीरियलों को भारतवासी देखते हैं और दिखाते भी भारतवासी हैं लेकिन उनके plot सभी अमेरिका और यूरोप से आते हैं बारत में स्टार प्लस पे सबसे ज़्यादा सीरियल दिखाने वाली एक लड़की है जिसका नाम है एकता कपूर, उसके सबसे ज़्यादा सीरियल आते हैं, सौभागे से एक बार मुझे उससे बात करने का मोगा मिला मुंबई में, तो मैंने उससे एक ही सवाल पूछा, कि आप तो सभी अमेरिका से हैं, यूरोप से आये हैं, कहानी सब वहां से आई हैं, उसमें हमने भारतिय पात्रों को फिट करने की कोशिश की हैं, तो मैंने का अब मुझे समझ में आ गया, कि आपके सभी सीरियल में माताओं को ही सबसे ज़्यादा गालियां क्यों दी जाती है सास भी कभी बहू थी, आप अगर इस सीरियल को ध्यान से देखें, तो इस सीरियल की सभी इस्त्री पात्र या माताओं पात्र सबसे ज़्यादा दुर्भावना का शिकार हैं, ऐसे ही कसोटी, जिंदगी की या कहानी, घर-घर की कोई भी सीरियल देखें, ये सभी सीरियलों को मैं देख नहीं पाता हूँ, लेकिन इनकी स्टोरी जरूर पढ़ता हूँ, कभी अखवार में आती है, कभी मेगजीन में, तो उन सब सीरियलों में, एक माता दूसरे के खिलाफ शडियंतर कर रही है, दूसरी तीसरे के खिलाफ, तीसरी चोथी के खिलाफ, ननत भावी के खिलाफ, माता जो है, किसी और के खिलाफ, इसी तरह के शडियंतर, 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 माताओं के बीच में सब से जादा, पुर्शों में कुछ कम, क्योंकि ये सब imported plots है, यूरोप से आये हैं, तो वहां तो माता तो कुछ है नहीं, तो उसके खिलाफ शडियंतर भी हो हम अगर अपनी सब्विताओं को ध्यान में रखके कोई सीरियल बनाएं, और अपनी माननेताओं को ध्यान में रखके बनाएं, तो इसके बिल्कुल विप्रीत बनेंगे, जो आज हम देख रहे हैं या दिखाये जा रहे हैं, अच्छा मैने जब इनको कहा कि एक्ता कपूर क में पढ़के आई है, थोड़े दिन अमेरिका में रहके आई है, तो वो कहती है कि ज़्यादा कुछ हम जो देखते रहे हैं, वो यह आपे बनाते हैं, तो इस तरह का होता है, जब आप अंधानों करन करते हैं, बिना सोचे समझे नकल करते हैं, तो इस तरह का उसमें से कोई मुहाविसा तो होता नहीं इस देश में, ऐसे ही चलता जाता है, तो एक मात्र सब्तात्मक समाज हमारा, एक पित्र सब्तात्मक समाज उनका, अब कौन अच्छा, कौन बुरा इसमें नहीं जाना चाहिए, वो अलग हम अलग, अब अलग-अलग माननिता और सब्विता क के ही कारे करेंगे, तब ही कुछ अच्छा होगा, नहीं तो उसमें से कुछ खराबी निकलेगा, धाल मेल करेंगे, फ्यूजन करेंगे तो फिचुड़ी बनेगा, इस तरह का यूरोप और अमेरिकन समाज है, इसमें और भी बहुत सारी बाते हैं, जैसे उधारन के लिए, एक का लंबे समय तक चला हुआ, बहुत बड़ा अभियान रहा है, जिसको यूरोप और अमेरिका की किसी भी समाज ने, आज तक ये नहीं कहा कि ये पूरा खराब था, वो कहते हैं, इसमें थोड़ा सुधार करके अच्छा था, इंक्लूडिंग जॉर्ज बुश, यहां तक आ रहता है, जब वो एक वक्त विदेता है, कि न्यू औरलिंस में आया भूकम, अभी आया ना, पानी का जल जला समिदुरी, तो न्यू औरलिंस का एरिया उसने 6-7 दिन तक नेगलेक्ट रखा, लोग मरते रहे, कटते रहे, पिटते रहे, आर्मी नहीं भेजी, सहायता नहीं बेजी, और अंत में कहा, वो गुलाम थे सब, तास लोग थे, ब्लैक्स थे, क्या करना उनके लिए, और थोड़े दिन के बाद, उसी तरह का तूफान, और जल जला, उस एरिया में आया, अमेरिका में, जहां उनका सबसे बड़ा सेंटर है, केप केने वरल, और वहां से उन तो यह जो ब्लैक्स और वाइट्स का है, यह तो अभी तक है, गया नहीं है, इतने सारे रिफॉर्म्स होने के बावजूद, जॉर्ज बुश के दिमाग में वो कीड़ा बैठा हुआ है, अमेरिका में और यूरोप में यह लंबे समय से हजारों साल से गुलामी की दास प्र में इन सब बच्चों का इस्तेमाल होता रहा है, और मजे की बात यह है, कि इसको वो कभी भी खराब नहीं मानते रहे, तो वो दुनिया के जिस भी देश में गए, वहाँ उन्होंने यही किया, जो अपने यहाँ वो हजारों साल से कर रहे थे, दास बनाना, गुलाम बनाना और उनकी मदद से सब काम कराना, अब वहाँ क्या होता है, कि जो भी पिता है, या उनकी थोड़ी बहुत पैमिली है, उसमें बच्चा तो एकाधी है, बाकी तो और्फेनेज में है, और्फेनेज से लाए हुए जो बड़े गुलाम बच्चे हैं, वो घर के काम में लगे इस तरह की परंपराएं वहाँ पे हैं, बाने अपने हाथ से अपना काम नहीं करना, जो करे वो च्छी उटा है, नीचा है, और जो दूसरों से कराए, वो उचा है, तो वहाँ उचे और नीचे की परिभाशा कुछ इस तरह की है, भारत में इसका बिलकुल उल्टा है, यहा जारतियता में क्या होता है, मैंने ऐसे इस देश के सैकड़ों करोड़ पतियों को देखा है, जो अपने घर में खुद जाड़ू लगा लेते हैं, अपने कपड़े खुद साफ कर लेते हैं, खुद नहा लेते हैं, खुद दात साफ कर लेते हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते यूरोप में जो अमीर जादे रहे हैं 1950 तक उनके दातों पे ब्रश भी गुलाम ही चलाते रहे हैं दातों पे ब्रश तो जब अमीर जादे यहां बौैसरआय बनके आते हैं और यहां जब रहना शुरू करते हैं तो यहां भी मोई परमपरा डालते हैं जैसे उधारन में हमारा राश्रपती भवन ये एक अंगरेज वोय सराई का घर है तो बहुत साल तक तो अंगरेज वोय सराई रहा जिसको राश्रपती मानते थे तो आप अगर चले जाएं राश्रुपती भवन में तो ऐसे दासों की गुलामों की फौज आपको वहां मिलेगी जिनकी संख्या 4500 राश्रुपती भवन में ऐसे कई गुलाम नौकर हैं जो राश्रुपती की बूट पॉलिश के लिए हैं राश्रुपती के कपड़े पे इस्तरी करने के लिए हैं राश्रुपती के ब्रश पर पेस्ट निकाल कर देने के लिए हैं राश्रुपती की मेज सजाने के लिए हैं एक राश्रुपती हैं और व्यक्ति का तुरूप से 835 करमचारी है और दुरभाग्य इस देश्का या सौ काल सकते किसी को आपको मालूम है राश्ट्रपती ने भारत सरकार के प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री को कई बार लिख कर दिया कि ये साड़े आठ सो गुलामों की मुझे कोई जरूरत नहीं है मैं मेरे जूते पर पॉलिश कर सकता हूं मेरे कपड़े में खुद होता हूं इस तरी की मुझे आवश्यक्ता नहीं होती क्योंकि मैं बिना इस तरी के कपड़े पहनता हूं ज्यादा कपड़े मेरे पास है नहीं तीन शर्ट है और तीन पेंट है दो कोट है दो पेंट है इससे ज्यादा मैं रखना नहीं चाहता एक ब्रीफ केस में मेरा सब साम बिगाड़ते, प्रोटोकोल तो चलने दीजिए, माने वो वोई सराय वाला प्रोटोकोल, जो गुलामी से आया है, दास प्रथा से, वो यहां continue रखना है, हमारे यहां तो नहीं है, भारती अता में तो कोई किसी को गुलाम नहीं बना सकता, क्योंकि हम तो आत्मा की बात करते हैं, हम तो कहते हैं आत्मा सबकी समान है, परमात्मा का अंश है, कोई किसी को कैसे गुलाम बना सकता है, हम तो किसी जानवर को गुलाम नहीं बना सकते, आत्मी की तो बहुत दूर की बात है, और अगर बनाते हैं तो वो समाज में विक्रती माना जाता है उसको सुईक्रती कभी किसी में नहीं दिया है ये हमारे देश में नहीं अब हमारे याँ क्या होता है मौडरनिजम में हमने अमरीका और यूरोप से प्रभावित होकर बहुत कुछ करना शुरू किया है जैसे कुट्टे पाल लिए अभी बहुत लोग हैं जो घर-घर में कुत्ते पालते हैं भारतियता में आप कुत्ता घर में बांध के नहीं रख सकते हैं वो तो स्वतंत्र छोड़ने के लिए ही है लेकिन अमने घर में पाल लिए है और उनको गले में पट्टा डालके घुमाने के लिए लेके जाते हैं और फिर वापस लाते हैं उसमें बड़ी शान समझते हैं और अगर उसको पलटके ये कैदो के भाई ये कुत्ते पालने से अच्छा कोई गाय पाल लो तो दूद तो मिलेगा और गोबर का खाद किसी किसान को मिलेगा क्या अबसरड़ी की बात करते हो गाय रखेंगे गंदा करती है और वो कुता कहीं भी गंदा करता है किसी का लिहाज नहीं करता कहीं भी पाऊं उठाके मूत्र कर देगा और कहीं भी संडास कर देगा उसको साफ करना हमको अच्छा लगता है क्योंकि यूरोप से आया हुआ है और हम गाय पालें और उसका दूर्पी हैं तो उसमें पचास तरक सुनाना शुरू कर देतें जी जैपुर शेहर में गाय कैसे पाल सकते हैं कानून नहीं है कुटा पालने का कानून बन सकता है तो गाय का भी बन सकता है लेकिन हमने कभी प्रयास नहीं किया तो कुछ घालमेल इस तरह का होता है खिचुडी कुछ इस तरह की होती है तो हम चो हमारी माननेता में ऐसा नहीं है तो हमारे कारी में वैसा नहीं है होता है तो हम उसको विक्रती मान के छोड़ते हैं वो समाज के लिए आदर्श और उधारण में बनता है तो अब हमारी माननिता जिस तरह की है व्यवस्था उसी तरह की बनेगी उनकी माननिता जिस तरह की है अब जैसे वहाँ जितने भी नयाय के कानून है, जिसको जस्टिस कहा जाता है उनकी बाशा में, वो सबी के सबी गुलामों को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं. जैसे पनिश्मेंट के कानून है. पनिश्मेंट के कानून यूरोप में है, उसमें 1960 तक लंडन में 40 कोड़े की सजा थी तो इस तरह की व्यवस्था है क्योंकि वो गुलाब हमारे यहां तो कुछ दूसरे तरह की व्यवस्था थी हर्श वर्धन के समय में चंदरगुफ्त विक्रमा दित्ते के समय में और किसी भी राजा के समय में चोरी के लिए जो कानून बने हैं नयाय देने के लिए और यूरोप में हैं उन दोनों का मैं आजकल अध्यन कर रहा हूँ जमीन आस्मान का अंतर है और वहां अगर सजा है जैसे भारत के क्रांटवीरों को भी वो सजा देते थे कोड़े मारने की क्योंकि यूरोप से आई है वहीं से तो भारत का कोई क्यांतवीर है अंगरेजों के खिलाफ बगावत किया पचास कोड़े मारो जैसे चंदरशेकर आजाद की कहानी तो आपने सबने सुनी है कि उनको अधालत में ही कोड़े मारे गए थे तो उन्होंने जजज से रियायत मांगी कि ये तो बहुत जादा है तो जजज ने का अच्छा पांच कम कर दो पैतालीस मार दो ये दया है लेकिन वो जजज जानता नहीं है कि दस कोड़े में भी ये मर जाएगा और वही हुआ चंदर शेकर आजाद के साथ तो जो नियायदीश बैठा था कुरसी पर वो कहे कि मैं क्या करूँ मुझे तो जो लॉँ मिला है उसके आधार पर मैंने फैसला दिया है अब इसमें प्रेम दया करूना कहां से फिट बैठती है मेरे समझ में नहीं आता भारतियता की नजर से मैं नहीं देख सकता क्योंकि मुझे कानून ऐसा मिला है पालन करने के लिए तो चंदर शेकर के केस में जज की ये टिप पड़ी वो कहता है कि भारतियता की नजर से देखूं तो ये बहुत बड़ा जुर्म है जो मैंने किया कि उसको मैंने 50 कोड़े की सजा दी बाद में 5 गटा के 45 कर दिया लेकिन चंदर शेकर को जब 10 कोड़े पड़े हैं तो बेहोश हो गए तो बेहोशी के बाद इंतजार किया है जज ने दुबारा होश आने पर बाकी 40 कोड़े मरवाए 45 तो हम कहते हैं जी बहुत अत्याचार है लेकिन वो कहते हैं ये तो हमारे असामन ने विवहार है इसी तरह से हम सजा देते हैं यूरोप में अपनी गुलामों को तो यही भारत में कर रहे है इसी तरह से भारत के क्रांतिवीरों को सजाएं देने के तरीके जो गुलामों को वहाँ यूरोप में, बरफ की सिल्ली पे लिटा देना, और उसको पीठ पर पीछे से डंडे से मारना. This is typical European style. यूरोप में बरफ बहुत है, जमीं पे लिटा दिया, पीछे से बैट से मार रहे हैं. यही भारत में वो ले किया है. और विनायक दामुदर सावर करको पहली बार जब अरेस्ट किया है तो उनको यही दंड है बरफ की सिल्ली पे लिटा कर पीछे से केन से मारना जब तक बेहोश ना हो जाए तब तक मारना तो यह जो कुछ भी वो कर रहे हैं यहां हमको ऐसा लगता अत्याचार कर रहे है क्योंकि हमारी मानिता के वो कहते हैं कि हम तो नियाय दे रहे हैं क्योंकि उनकी मानिता के तो जगड़ा यही है और इसी जगड़े को गांदी जी ने सबविता का जगड़ा बताया और गांदी जी ने ये जो कहा कि ये शैतानी सब्विता है, शायद वो यही सब कारण से, वो कहते हैं ये शैतान से भी गिरे हुए हैं, तो अब हमें ये तै करना है कि जो शैतानी सब्विता गांदी जी बोल गए और जो दिखाई भी देती हैं उनके दस्तावेजों में, उस सब कुछ अच्छा है क्या संस्कृति में सब कुछ अच्छा है नहीं है बहुत कुछ खराब है क्योंकि सभी सब्विताओं में बहुत कुछ खराब होता है बहुत कुछ अच्छा होता है तो हमारी सब्विता संस्कृति में भी बहुत कुछ खराब आ गया है शायद वो नकल स एमीडे क्लास है ये फॉर्वर्ड किवूर्ण है ये रिधार है ये चमार नीचा है नहीं हम बहने है ये आगी हमारी सब्विता का करने काओ करुण है। अच्छा है उसको और अच्छा बनाते चले जाओ, सब्विताओं का विकास ऐसे ही होता है, तो अगर हम मानते हैं कि भारत की सब्विता में कुछ खराब है तो छोड़ें और उसको परिश्कृत करने की कोशिश करें, तब तो इमानदार यात्रा हमारी होती है विकास की, लेक जाएगी, जो गांदी जी कहते हैं, तो मेरी अपनी माननिता में वर्तमान में जो हमारी सरकार है, वो globalization के नाम पर, liberalization के नाम पर इस देश को बरबादी की तरफ लेके जा रही है, क्योंकि बिना सोचे, बिना समझे, European American सब्विता को अंधाधुन्द तरीके से इस देश में लागू करने की पूरी ताकत लगाई जाए, अब हम नाजरीकों के सामने ये बड़ा धर्म संकत है, कि हम कहां जाएं, अगर हमको ये तै करना है, कि हम हमारी सब्विता संस्कृती के साथ जाएं, तो पूरी हिम्वत और ताकत के साथ इसको सामोहिक रूप से कहना और या तो हम समूह के रूप में ये तै कर लें, कि हमको अमरीकी होना ही अच्छा है, जैसे पंडित नहरू मानते हैं, और आज के प्रदान मंतरी भी मानते हैं, कि हम ये ये बलाई है, तो पूरा समाज इमानदरी के साथ अमरीकी और ये बलाई हो जाए, मुझे उसमें होता है, हो नहीं सकता है, सब बितावों में तो नहीं हो सकता है, तो फ्यूजन करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें से कोई अभीष्ट नहीं निकलेगा, हमारे लायक नहीं होगा, इतना ही कहकर इस व्याख्यान को मैं विराम देता हूँ, और इस व्याख्यान की मदद से एक नया प्रश्न मैं इस समाज में खड़ा करना चाहता हूँ, कि हमको जाना किधर है, ये तै करें, यूरोप अमेरिका जैसा होना है, तो पूरी ताकत से उधर आए, समाज के इस तर पर ये तै करने की जरूरत है, क्योंकि राजनीत इसे तै करने में समर्थ नहीं है राजनीत समर्थ क्यों नहीं है क्योंकि वो नितांत स्वार्थ में डूप चुकी है और जब नितांत स्वार्थ में कोई डूप जाता है तो वो समाज को दिशा नहीं दे सकता तो ये समाज को ही तै करना है और समाज का हिस्सा राजनीति बने, ऐसी वेरी अपेक्षा है, हमारा समाज राजनीति को निरदेशित करे, दिशा निरधारित करे, अपने इस तर पर तै करके, ऐसी अपेक्षा के साथ मैं विदा लेता हूँ, और आप सब थोड़े से नागरिकों के बीच में ये कहा, क्यों में मिलती हैं, सौकर्टीज को पढ़ सकते हैं, लेविनेज दिकारते, किसको भी पढ़ना हो, रूसों को पढ़ना हो, तो वो भी यहां उपलब्द है, जैपूर में, बहुत सारी लाइबरेरीज हैं, आप उनमें जाके निकाल सकते हैं, और ये जो दूसरे रेफरेंस मिट किया हैं, वो मैं आपको दे सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारी डॉकुमेंट्स हमने कलेक्ट किये हैं, उनके आधार पर हम थोड़ी-छोडी कुछ CD बना रहे हैं, कुछ cassettes बना रहे हैं, कुछ पुस्तकें बना रहे हैं, कभी भी आपको मिल सकती हैं, लेकिन इस बहस को फिर कुछ वर्षों से क्योंकि मैंने वो देखना शुरू किया है जो गांदी जी आज से 100 साल पहले देखकर चले गए इतनी विनमरता के साथ आपका आभार धन्यवाद और इस विशह पर हम आगे चाहें तो इससे भी जादा और गहरी बात हो सकती है इससे भी जादा और गहरा को कोई आपके बीच में मैं बात करने के लिए फिर से आ सकता हूं लेकिन एक बार मन बने माने सकता तैयार हो इस तरह का सुनने की और सुनने की ही नहीं गुनने की चिंतन करने की तो शायद आने वाले समय में मुझे भी मजाएगा आपको और ज्यादा मजाएगा आपको आप हमारे अंदर पिसले हजार साल से आपके अनुशा वो क्या कमी आ गई है जिसमें कि हम हजार साल से अभी मुसर्मानों के कभी मूगलों के कभी यूरूपियंस के और आज अमेरिकंस के हम गुराम ही बना चाहते हैं अधार अवारत की बहुत बाद बड़ी दुरूपिय जिसके बारे में आपने कखाए विर्भारत की नषु गति हजार साल से बार बार दूसरों की गुलामी में क्यों फसते हैं कभी मुसल्मानों की गुलामी में जिनको हम मुगल कहते हैं वहां फस गए तीन चार सो साल अंग्रेजों के साथ फिर फ्रांसीसियों के साथ डच लोगों के साथ पूर्चुगीज लोगों के साथ तो सबसे जादा साड़े चारसो साल भारत का बहुत बड़ा इलाका गुलाम रहा कारण क्या है मेरी अपनी समझ और माननेता के हिसाब से मैं कहता हूँ आपकी समझ दूसरी हो सकती है पिछले 1200 वर्षों में हमारे देश की सब्विता में जो सबसे बड़ी एक बुराई गुसी 1500 साल का है वो यही कि हमने समाच को जो बाटा है अलग अलग जातियों के आधार पर वर्गों में जातियों के वर्ग बना दिये ये अगड़ा वर्ग ये पिछणा वर्ग कुछ जातियां आगे कुछ जातियां पीछे और उसके आ जवस्था कभी रही होगी तो कर्म के आधार पर थी जन्म के आधार पर कभी नहीं थी हम जन्म के आधार पर अपने वर्ग कभी नहीं बनाते कर्म के आधार पर वर्ग बनाए हैं हमने कभी तो जब कर्म के आधार पर ये वर्ग रहे तो भारत सोने की चुडिया के नाम से स तारी दुनिया में जाना जाता था चंद्रगुप्त भी हुए हर्शवर्धन भी हुए अशोग भी हुए तमाग जब हमने जन्म के आधार पर इसको मानना शुरू किया होगा वहां से गिरावट आई और समाज में गिरावट जब आती है तो राज्य भी उसका एक अंग है सम अंग्रेजों का एक राजा या अधिकारी रॉबर्ट क्लाइब जब यहां आता है और बंगाल में लड़ाई रड़ता है प्लासी के स्थान पर और सिराजुत दौला को पराजित करता है शडयंत्र के हिसाब से युद्ध के मैदान में तो वह एक जुलूस निकालता है और 300 सैनिक थे मेरे साथ मैं और 300 सैनिक भारत के हजारों लोग सड़क के दोनों किनारे खड़े होकर तालियां तो बजाते थे लेकिन मेरे जुलूस पर कोई एक ईट और पत्थर भी फेग दिया होता तो भारत का इतिहास कुछ और हो गया होता यह उसने अपनी डायरी में लिखा बाद में उसने उसका विशलेशन किया है कि मैंने बहुत दिन सोचा भारत में ऐसा क्यों है तो बाद में पता चला कि जो सड़क के किनारे खड़े हुए लोग थे वो सब पिछड़ी जातियों के थे जिनको यह लगता था कि यह अंग्रेज हैं वो भले हैं अग्री जातिय का स्वागत किया और ना सिर्फ किया बलकि आज भी करते तो यह जो हमारे नहीं हुआ है जाती आधारे जन्म से उसने हमारे समाज की शक्ति को छिन बिन किया कमजोर किया और समाज बढ़ गया अब हजारु जातियां हैं साड़ेator से ज्यादा जातियां है गुरुपस अलग-लग उसके हिसाब से बने तो उसी में हम तूट गए और डूब गए इसी कारण मुझे ऐसा लगता है और भी कोई कारण हो सकता है मुझे ऐसा लगता है कि हम बार बार गुलाम होए और आज भी उसी गुलामी के लिए अभिशफ्त बने हुए ये मेरा अपन मानना है इसके अलग भी कोई हो सकता है यह जो आप कह रहे हैं यह पिछली जाती के रहे हैं पिछली जाती के नहीं रहे हैं इसलिए कि पिछली जाती अगली जाती मिलकर लड़ नहीं पाएं दुश्मनों से आप पिछले हैं आपको अलग किया हुआ समाज नहीं अगले हैं गुलाम हैं तो समाज के पिछले लोग अगलों के साथ